हेलो बच्चों, क्या हाल है? आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है योगेश वर्मा, आप सभी का Ysr Academy के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे बहुत बहुत स्वागत है। सो, बच्चों कंटिन्यू करते हैं, डेरिवेटिव Differentiation हमारा चल रहा है। आ, उसके लगभग फर्स्ट एक्सरसाइज के हमने आ, हमने क्या क्वेश्चन नंबर थ्री के I think question number four तक हम आ गए थे एंड now आगे कंटिन्यू कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर फाइव से। तो चलिए भाई कहानी आगे बढ़ा लेते हैं बच्चों। आ, कहानी जो है नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ है। अच्छा, आप अगर इस वीडियो को डायरेक्ट देख रहे हैं तो भाई पहले प्रीवियस सारे वीडियो देख लें, because मतलब अगर आपको पहले के वीडियो नहीं आ रहे हैं, ट्रिगो नहीं आ रहा है तो भाई एकदम हंड्रेड परसेंट आपको ये नहीं समझ में आएगा। सो, सब कुछ देख के अगर आप इसको देख रहे हैं तो बहुत ईजी हो जाएगा आपके लिए समझना कि चल क्या रहा है ऑलरेडी। सो, बच्चों मैं इस क्वेश्चन से कंटिन्यू करता हूँ। तो क्वेश्चन है हमारा y is equal to one plus sine square x का whole square and one plus cos square x का होल क्यूब। तो बच्चों यहाँ पे देखिए समझने वाली बात यह है कि सर दो फंक्शन है, अगर हम अच्छे से ऑब्जर्व करें तो यहाँ पे दो फंक्शन तो हमको क्लियर दिख रहे हैं बच्चों, और वो दोनों फंक्शन प्रोडक्ट में है। एक फंक्शन हमारा ये है और दूसरा ये है, दोनों प्रोडक्ट में है। इसका मतलब है कि सर यहाँ पे u इंटू we जैसा कुछ है, ये मेरा u हो गया, ये मेरा v हो गया, तो it is it is u into v। अच्छा, u की भी खासियत ये है कि बच्चों उसके अंदर देखो यहाँ पे वन प्लस साइन स्क्वायर है, उसकी खोपड़ी में टू है, तो ये कंपोजिट है। ऐसे क्या होना चाहिए था भाई, x के, के पावर टू, तो I know अगर x का स्क्वायर लिखा है तो उसका डेरिवेटिव हमको आता है टू एक्स, लेकिन अगर यहाँ पे किसी चीज की खोपड़ी में टू बैठ गया तो ये कंपोजिट हो गया और पावर बड़ा होता है, तो पहले पावर का डेरिवेटिव होगा फिर अंदर वाले का। तो इसी स्टेप से कंपोजिट को u इंटू we को पहले फॉलो करना है एंड then उसमें जहां डेरिवेटिव होगा वहां पे कंपोजिट को। तो चलिए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं तो ज्यादा समझ में आएगा हमारे, ठीक है। तो लिख देंगे भाई differentiate with respect to x. So जिस दिन हमने स्टार्ट किया बच्चों differentiate differentiate with respect to x, dy by d x हमारा हो जाएगा u, for u into v rule use करना है बच्चों, u derivative of v plus v derivative of u। So अब जिस जहां जहां देखो u into we के रूल में ये रूल है कि भाई जिसके पास ये झुंझुना है उसका डेरिवेटिव होगा, बाकी दोनों का कुछ नहीं होना है, बाकी दोनों को एज इट इज लिखना है। बाकी दो यानी कि बच्चों एक तो ये वाला पार्ट एज इट इज रहेगा, ये वाला एक तो ये वाला, ये एज इट इज चलेंगे, इनको कुछ नहीं हो सकता। तो अगर इनको कुछ नहीं होना है तो इसका मतलब क्या होना है, ये देखो क्या हो जाएगा भाई, पहले तो मैं इसको कंटिन्यू करूंगा तो ये हो जाएगा बच्चों one plus sine square x का स्क्वायर, तो इसको हाथ नहीं लगाना। अब जिस दिन इसका डेरिवेटिव होगा, ये वाले पार्ट का Differentiation होगा, तो बच्चे पहले खोपड़ी का होगा, खोपड़ी में थ्री है, देखो पावर बड़ा होता है, मैंने पहले ही समझा रखा है, तो पहले थ्री का डेरिवेटिव होगा, तो बच्चों थ्री नीचे आ जाएगा, it is one plus cos, it is one plus cos square x, अंदर जो है वो एज इट इज है, थ्री की थ्री माइनस वन, देखो एक्स पावर एन का डेरिवेटिव यही होता है, एन नीचे आएगा पावर में एक कम होगा, तो बच्चों थ्री नीचे आ गया पावर में एक कम हो गया, अगेन डेरिवेटिव कर देंगे जो अंदर है, तो भाई अंदर कौन है, अंदर है one plus cos square x, ये हो गया composite. Since it is composite तो भाई अंदर वाले का वापस डेरिवेटिव हो गया, बाकी बाजू वाला बच्चों एज इट इज, इसको हाथ नहीं लगाना। हाँ now sine square, one plus sine square का करेंगे तो टू का होगा, it is two, one plus बच्चा वैसे का वैसा, पावर में वन बचेगा, अगेन डेरिवेटिव किसका जो अंदर है, अंदर है one plus sine square x. अब बस कंप्लीट करते हैं क्वेश्चन को। कंप्लीट कैसे करें बच्चों, तो ये देखिए it is one plus sine square x का स्क्वायर। ना यहाँ पे डेरिवेटिव क्या, ये तो एज इट इज रहेगा बच्चों, इसको कुछ नहीं करना। अब वन प्लस कॉस स्क्वायर का स्क्वायर, ना वन का डेरिवेटिव जीरो होता है, कॉस स्क्वायर में भी देखो बच्चों ये कॉस स्क्वायर है तो पहले टू का होगा तो it is two cos x, again derivative of cos, पहले पावर का हुआ, नाउ कॉस की बारी है, so again derivative of cos plus similar case यहाँ पे बच्चों it is one plus cos square x की whole cube, it is two one plus sine square x. And यहाँ पे बच्चों अगर हम ऑब्जर्व करेंगे तो वन का जीरो और इट इज टू साइन, पहले पहले पावर का हो गया, ना साइन का डेरिवेटिव होगा, डेरिवेटिव ऑफ साइन, और यहाँ पे कहानी खत्म हो जाएगी नेक्स्ट स्टेप पे। अगर मैं नेक्स्ट स्टेप देखूं बच्चों तो यहाँ देखेंगे हम next step, so it turns out to be, अच्छा एक काम करते हैं ना, देखो इनमें कुछ कॉमन है दोनों में, अगर आप देखें यहाँ पे भी वन प्लस साइन स्क्वायर है, यहाँ पे भी है बच्चों वन प्लस साइन स्क्वायर, यहाँ पे एक बार है, यहाँ पे दो बार है, तो कम से कम एक बार वी कैन टेक आउट। यहाँ पे वन प्लस कॉस स्क्वायर दो बार है, यहाँ पे तीन बार है, इसमें से भी कॉमन आ जाएगा। तो भाई जो कॉमन आ रहा है ना थोड़ा इजी कर लेते हैं क्वेश्चन को। It is one plus sine square x, एक बार कॉमन आया बिकॉज वहां पे एक ही बार है, ये दो बार है, हाईएस्ट तीन बार है, और जो लोवेस्ट है वो दो बार है, तो लोवेस्ट वाला कॉमन आ जाता है। सो देखो यहाँ से वन प्लस साइन स्क्वायर दो था, एक गया, ये पूरा पूरा गया, तो बचा क्या थ्री और वन प्लस साइन स्क्वायर, एक एक ही बचा साइन स्क्वायर बच्चों ध्यान रखना, वन प्लस साइन स्क्वायर दो है, एक बाहर आया तो अंदर एक बचेगा, ये देखो एक बाहर आ गया तो अंदर एक बच गया। वन प्लस कॉस स्क्वायर का पावर टू है, मैंने कॉमन कितना निकाला है दो, तो अंदर एक भी नहीं आएगा, फिर ये थ्री बचा है वो लिख दिया मैंने। यहाँ पे कौन बचा है देखेंगे अच्छे से तो इट इज टू, कॉस का डेरिवेटिव माइनस साइन होता है बच्चों, so it is cos x और माइनस साइन एक्स, इंटू में है माइनस साइन एक्स। सेम यहाँ से देखो भाई ये तीन बार है, दो बार बाहर चला गया तो दो बार मैंने बाहर लिख दिया, तो यहाँ पे एक बार बचेगा बच्चों, plus one plus cos square एक बार अंदर बचा है, वन प्लस साइन बच्चों एक बार था मैंने उसको बाहर ले लिया तो कुछ नहीं बचा, यहाँ टू है मैंने टू यहाँ लिख दिया, और अंदर ये क्या है बच्चों साइन का डेरिवेटिव कॉस होता है, it is two sine into cos.
अब ऑब्जर्व करने वाली बात क्या है बच्चों, ये तो बाहर कॉमन है भाई, इसको हाथ नहीं लगा सकते हम, ये एज इट इज रहेगा अब लास्ट तक, इसको कुछ नहीं करना है हमको। अब यहाँ पे देखोगे ना, ये देखो ये माइनस है, मल्टीप्लाई में पूरा का पूरा मल्टीप्लाई में बच्चों, तो इस माइनस को मैंने यहाँ आगे लिख दिया, it is minus three one plus sine square. और मैं अच्छे से देखूँ ना बच्चों, it is two sine into cos and two sine into cos sine two theta होता है, यानी कि साइन टू एक्स। माइनस बाहर चला गया, देखना यहाँ पे बाहर मतलब एकदम स्टार्ट में लिख दिया मैंने। प्लस सेम केस यहाँ पे बच्चों, it is two one plus cos square, और यहाँ पे देखेंगे तो this is sine two x, two sine into cos का फॉर्मूला ट्रिग्नोमेट्री। अब दोनों में साइन टू एक्स कॉमन है, मैं बाहर निकाल लूंगा। आप बोलेंगे सर ये क्या कर रहे हैं आप, डेरिवेटिव तो न जाने कब हो गई। बच्चों सबसे सिंप्लीफाइड आंसर ही परफेक्ट माना जाता है। So sine two x common निकाल लो, so it is one plus sine square x. This is not a part of derivative, लेकिन बच्चों हमको सिंप्लीफाई करना है क्वेश्चन को। और साइन टू एक्स दोनों से कॉमन निकाल लिया मैंने, तो साइन टू एक्स बाहर आ गया। और जिस दिन ये मल्टीप्लाई करूंगा, it is minus three minus three sine square x, ये साइन टू एक्स बाहर फेंक दिया, plus two plus two cos square x, और ये साइन टू एक्स बाहर चला गया। तो बच्चों अल्टीमेट आंसर अब आ गया ऑलमोस्ट, और क्या कर सकते हैं, इसको एज इट इज रख दो, इसको भी as it is, sine two x as it is, power में टू है, इट इज लिख देता हूँ बच्चों, नहीं मिस्टेक नहीं कर देना कुछ। Here it is one plus sine square x, और यहाँ पे अगर मैं देखूँ माइनस थ्री प्लस टू बच्चों माइनस वन हो जाएगा, तो बचा क्या है, इट इज जो पॉजिटिव है उसको पहले लिख दे रहा हूँ, two cos square x minus three sine square x minus one, बस कहानी खत्म। ये बच्चों मेरा फाइनल आंसर। अब और सिंप्लीफाइड करना तो क्या ही बनता है, कुछ नहीं बनता, बस हो गया, इतना आंसर बहुत है। हमने काफ़ी सिंप्लीफाइड कर करके बच्चे बहुत बड़ा सा आंसर लिखा है, आप देख रहे होंगे कहाँ से स्टार्ट किया था क्वेश्चन और कहाँ तक चला गया। थोड़ा अगर हम इसको स्क्वीज कर दिया मैंने थोड़ा सा, तो ये कुछ इस तरीके से दिख रहा है बच्चों, पूरा का पूरा आंसर आ गया इन अ फ्रेम, ये पूरा आंसर है। सो लगभग एक दो तीन तीन छः सात आठ स्टेप्स में कर दिया वो आंसर को। जबकि डेरिवेटिव अगर समझा जाए तो सर डेरिवेटिव की अगर बात की जाए तो यहाँ पे ऑलमोस्ट डेरिवेटिव खत्म हो गई थी कि सारी डेरिवेटिव हो गई, लेकिन उसके बाद भी ये सिंप्लीफाइड करने के बाद आंसर लास्ट आउटपुट ये, तो सिंप्लीफाई आपको करना है बोर्ड में, अगर आपको मार्क्स पूरे चाहिए तो आपको पूरा सिंप्लीफाई करना है बच्चों, ठीक है। अब एग्जैक्ट आपको भी नहीं पता होता है आंसर क्या है, तो भी जहां तक आपको बेस्ट लग रहा है वहां तक सिंप्लीफाइड कर दें, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों, यहाँ तक तो u इंटू we वगैरह था। अब अगले क्वेश्चन में अगर हम देखें बच्चों, it is root of cos x plus under root of under root of x, तो कोई दिक्कत नहीं है, ये तो सिंपल सिंपल कंपोजिट का फ्रेम है बच्चों। बस ये कि एक फंक्शन के अंदर दूसरा, उसके अंदर भी दूसरा, मतलब ऐसे फंक्शन है, यानी कि पिताजी और बच्चा, कौन बड़ा है वो पिताजी, पहले उसका डेरिवेटिव करो, बच्चे को एज इट इज रखो, इनटू में बच्चे का डेरिवेटिव, दैट इज, इतना ही काम करना है आपको। सो, अगर मैं स्टार्ट करूं बच्चों, ये मेरा क्वेश्चन है y is equal to under root of cos x plus plus under root of cos, उसके भी अंडर रूट ऑफ एक्स। अब अगर मुझे इसका डेरिवेटिव करना है बच्चों, so differentiate with respect to x, तो dy by D x क्या हो जाएगा बच्चों, ध्यान देना, जैसे मैंने डेरिवेटिव स्टार्ट की, बीच में प्लस है तो u into v u upon v जैसा कुछ नहीं लगेगा, डायरेक्ट डेरिवेटिव होगा। पहले तो इस पार्ट का डेरिवेटिव कर दो, रूट का मुझे पता है वो होता है one upon two root whatever अंदर है जो, and into again derivative of cos x. देखो दिमाग लगाओ बच्चों, यहाँ पे पिताजी कौन है रूट और बच्चा कौन है कॉस, तो मैंने पहले पिताजी का डेरिवेटिव किया, रूट का डेरिवेटिव क्या होता है one by two root, x है तो एक्स, कॉस है तो कॉस। अगेन डेरिवेटिव किसका कर दिया बच्चे का। सेम केस यहाँ पे देखो बच्चों, it is one one upon two under root of जो भी अंदर है कॉस रूट एक्स, जो अंदर है वो एज इट इज रखा, फिर उस अंदर वाले का डेरिवेटिव कॉस रूट एक्स का। अब अगर इसमें भी ऑब्जर्व करूँ ना मैं, तो ये कॉस एक्स नहीं है, कॉस एक्स का डेरिवेटिव है मेरे पास विच इज माइनस साइन, लेकिन ये कॉस के अंदर भी रूट है, यानी कि यहाँ भी पिताजी और रूट एक्स बच्चा हो गया, कोई दिक्कत नहीं है, पहले पिताजी का करो बच्चे का इंटू में कर देंगे, कहानी खत्म हो जाएगी। ये देखो बच्चों ये क्या हो गया, कॉस का माइनस साइन होता है, it is minus sine x upon two root cos x plus one upon two under root of cos, उसके भी अंडर रूट ऑफ एक्स। तो दोनों में डिफरेंस है बच्चों, ये कॉस एक्स है, कॉस के अंदर रूट है, तो भाई दोनों में अलग अलग है। यहाँ पे कॉस का माइनस साइन रूट एक्स हो जाएगा बच्चों, और अगेन डेरिवेटिव रूट एक्स का होगा, इनटू में derivative of root x. So now अब इसको सिंप्लीफाई करते हैं बच्चों, तो दोनों में कुछ कॉमन, हाँ माइनस कॉमन है, माइनस हाफ कॉमन है, मैंने बाहर निकाल लिया। तो ये बच्चों sine x upon root x, root में कॉस एक्स, यहाँ पे साइन चेंज नहीं होगा क्योंकि माइनस बाहर कर लिया मैंने हाफ के साथ, प्लस ये sine root of x upon two बाहर चला गया है, so it is under root of cos root x बच्चों, और रूट एक्स का derivative one by two root x होता है, it is one by two root x. So you you got your final answer. बस इसको थोड़ा और सिंप्लीफाई करना है, तो क्या करूँ भाई, ये इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, अंदर नहीं बाहर रहेगा मल्टीप्लीकेशन में, ठीक है, अंदर नहीं कर देना, बस दैट्स इट, यही आंसर हो सकता है बच्चों, और ज़्यादा उंगली करने का तो कुछ मन बनता नहीं है। It is sine x upon under root of cos x plus, बच्चों ये दोनों मल्टीप्लाई का, ये रूट एक्स रूट एक्स काटना नहीं, ये साइन का एंगल है, ये नॉर्मल एक वेरिएबल है तो कट नहीं होगा। It is sine root x upon में two root x under root of cos root x. ये भाई कहाँ से आ गया, ये गलती से आ गया बच्चों, ठीक है, बीच में इंटू था, यहाँ पे इंटू है one upon two root x, ठीक है। So this is your final answer, बस हो गया, इनफ है। इससे आगे ज़्यादा बहुत ज़्यादा सिंप्लीफाई करने का कोई तुक बनता ही नहीं, क्योंकि आगे कोई कैलकुलेशन जैसा पार्ट है ही नहीं कि जिसको हम कट कर सके या मल्टीप्लाई कर सके, ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। तो ये आपका बच्चों इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर है, ठीक है। चलो ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
सो ये हो गया हमारा पूरा का पूरा क्वेश्चन कंप्लीट। नेक्स्ट सवाल, अब अगला सवाल देख रहे होंगे तो बच्चों बड़ा साधारण आसान सा सवाल है। पहले इसमें इसको पहले तो समझो। देखो आप जिस दिन लॉग को देखोगे, जैसे आप, आपका पहला काम यही होता है बच्चों कि हमको क्या दिख रहा है यहाँ पे, तो यहाँ पे हमको लॉग दिख रहा है और आपको तुरंत ब्रेन में क्लिक होना चाहिए सर कि लॉग एक्स का डेरिवेटिव हमको पता है वन बाय एक्स होता है। सबसे पहले तो ये क्लिक हो जाना चाहिए हमको। अब जैसे ही मैंने लिख दिया कि भाई मेरा क्वेश्चन है y is equal to log of, अंदर लेकिन x की जगह ना बड़ा सा रामायण लिख रखा है, कोई दिक्कत नहीं है, हमको उससे डरना नहीं है कि अंदर क्या लिख रखा हुआ है। बस जैसे ही मैं डिफ्रेंशिएट करूंगा बच्चों, differentiate with respect to x, with respect to x, so देखो dy by D x क्या हो जाएगा, पहले तो लॉग, पहला देखो लॉग है, अंदर जो भी है वो बच्चा है, पिताजी कौन है यहाँ पे, लॉग है, तो लॉग का डेरिवेटिव वन बाय एक्स होता है, तो भाई ये हो गया वन बाय what ever जो अंदर है बच्चा उसको बिठा दिया मैंने, three x plus tan three x, and again into में डेरिवेटिव उसी बच्चे का sec three x plus tan three x. अब इसको कट नहीं कर देना, ये डेरिवेटिव है, इसका डेरिवेटिव कुछ और होता है, सेम चीजें नहीं होंगी कि ये कट गया सर आंसर वन हो गया, ठीक है। चलो उसका डेरिवेटिव कर देते हैं, ये तो ये तो एज इट इज ही रहेगा भाई, इसको कुछ नहीं कर पाएंगे हम। बोलना नहीं सर टेन थ्री थीटा का फॉर्मूला अप्लाई करते हैं, ट्रिगो का यूज नहीं, कुछ नहीं, बस ऐसे ही रखना है ना। पहले इसका डेरिवेटिव करो तो आपको पता है बच्चों सेक अंदर जो है वट एवर, पर मुझे पता है कि सेक एक्स का डेरिवेटिव होता है सेक इंटू टेन, याद रखना बच्चों सेक एक्स का डेरिवेटिव होता है सेक इंटू टेन। चाहिए तो यहाँ पे आप लिखा करो फॉर्मूला क्या यूज किया, उससे ना बोर्ड के पेपर में जब पेपर चेक होगा ना तो टीचर का इंप्रेशन बढ़ेगा बच्चे की तरफ कि भाई बच्चा बड़ा अच्छा था, उसने एक एक चीजें लिख के लिखा लिख के दिखाई है कि ऐसा क्यों हुआ, इसका रीजन क्या है, ठीक है। चलिए सेक का डेरिवेटिव होता है बच्चों सेक इंटू टेन, तो ये हो गया सेक एक्स की जगह थ्री एक्स है, कोई दिक्कत नहीं है, टेन थ्री एक्स, बस अगेन डेरिवेटिव कर दो थ्री एक्स का, क्योंकि बच्चों एक्स नहीं है, एक्स की जगह कोई और है तो वो बच्चा हो गया, पिताजी कौन हो गया सेक। सेम इसके केस में तो हम देखेंगे तो टेन का डेरिवेटिव बच्चों सेक का स्क्वायर होता है, अगेन डेरिवेटिव ऑफ थ्री एक्स जो अंदर है, हाँ ये हो गया। अब जो कॉमन आ रहा है उसको कॉमन खींच लो बस। सो बच्चों ये क्या है, one upon sec three x plus tan three x, ये एक टर्म इसको बाहर वैसे ही रखा है मैंने। यहां से अगर हम देखें ना बच्चों सेक थ्री एक्स इसके पास भी है, इसके पास भी है, इसके पास एक है, उसके पास दो है, तो मैं एक कॉमन निकाल सकता हूँ जो दोनों के पास है। तो भैया सेक थ्री एक्स बाहर आ गया, सेक थ्री एक्स बाहर आती है ना बच्चों, इसके पास केवल टेन बचा और थ्री एक्स का डेरिवेटिव थ्री होता है, प्लस इसके पास दो सेक था, एक बाहर गया तो एक बचेगा बच्चों, और इसका भी डेरिवेटिव थ्री होता है। अभी भी कुछ कॉमन आ रहा है दोनों में, देखो दोनों में थ्री आ गया भाई, दोनों में से थ्री बाहर निकाल लो जरा फटक से, तो ये क्या हो जाएगा बच्चों, देखो ये हो गया मेरा वन अपॉन, इसको काटना नहीं सेक, ये प्लस है बीच में, इंटू नहीं है, नहीं कटेगा, ठीक है, sec three x plus tan three x. जैसे ही मैंने थ्री कॉमन निकाला ना बच्चों, जैसे ही हमने इधर से थ्री निकाला तो ये हो जाएगा थ्री इंटू में सब कुछ, into three sec three x, sec three x already बाहर था, दोनों से थ्री खींच लिया। तो अगर मैं इसको अच्छे से ऑब्जर्व करूँ ना तो प्लस में यहाँ टेन थ्री एक्स बचा है और वहां पे बच्चों सेक थ्री एक्स है, और अगर हम ध्यान दें ना तो अब ये जो है और ये जो है दोनों एक ही चीज है, बस रिवर्स लिखा हुआ है। देखो प्लस में आप कोई भी कहीं लिखो, इसको आगे लिख दो, इसको पीछे, कोई फर्क नहीं पड़ता। Sec plus sec three x plus tan से same same sec three x plus tan three x दोनों कट जाएगा क्योंकि दोनों सेम है और इनटू में है सब कुछ, बिंदास मर जाएगा। और फाइनली हमारे पास बचेगा क्या बच्चों, it is only three times sec three x, यानी ये हमारा फाइनल आउटपुट, ये हमारा आंसर है बच्चों। बहुत आसान था क्वेश्चन, कोई दम नहीं था भाई इस क्वेश्चन में भी, बड़ा एकदम स्ट्रेट स्ट्रेट हमने किया और खट से आंसर हमारे सामने। तो बच्चों ये फाइनल आंसर है, पूरा का पूरा आंसर यहाँ पे आ गया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं बच्चों। और मुझे नहीं लगता कुछ भी टफ है बच्चों, एकदम क्लियर क्लियर है, खाली आपको ये देखना बड़ा कौन है, उसका डेरिवेटिव क्या, बच्चे को ऐसे इट इज रखा है, इनटू में बच्चे का डेरिवेटिव, दैट्स इट। अब वो बच्चे चाहे जितने हो जितनी बार है उतनी बार डेरिवेटिव कर देंगे हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों वन प्लस साइन एक्स, अच्छा एक्स मेरे को लग रहा है डिग्री में दे रखा हुआ है बच्चों, तो पहले इसको रेडियन में कन्वर्ट कर लेंगे। तो ये क्वेश्चन हो कैसा जाएगा ना, पहले ये समझो, y is equal to one plus sine, देखो एक्स डिग्री का मतलब क्या होता है ना बच्चों, किसी भी डिग्री को अगर रेडियन में कन्वर्ट करना है, रेडियन में, तो पहले तो उसको मल्टीप्लाई बाय आपको पाई बाय वन एटी करना पड़ेगा। तो एक्स को मैंने जैसे पाई बाय वन एटी से मल्टीप्लाई कर दिया, तो ये pi by one eighty x लिख दो, ऐसे उल्टा लिख देते हैं हम लोग, क्या लिख देते हैं बच्चों, pi by one eighty x. अब ये सही है, ये हो जाएगा आपका रेडियन में। और फिर क्या है, फिर आप वही u अपॉन we लग जाएगा, u अपॉन we लगा देंगे। तो देखेंगे यहाँ पे बच्चों क्या हो जाएगा, यहाँ पे y is equal to one plus sine pi by one eighty into x upon one minus sine x sine pi by one eighty x, दोनों को डिग्री से मैंने रेडियन में कन्वर्ट कर लिया। और एक बार अगर ये रेडियन में कन्वर्ट हो गया तो अब इसका डेरिवेटिव इजीली हो जाएगा, क्योंकि डिग्री का आई डोंट नो मैं डिग्री का क्या करता, एक्स, एक्स का डेरिवेटिव आई नो। देखो बच्चों मुझे पता है कि अगर साइन पी एक्स लिखा है तो इसका डेरिवेटिव मेरे को पता है, लेकिन एक्स की खोपड़ी पे कोई डिग्री आ गई तो इसका डेरिवेटिव कैसे करेंगे वो तो हम भी नहीं जानते, हमने देखा ही नहीं कभी। तो इसका डेरिवेटिव कर सकते हैं कि भाई साइन का कॉस हो जाएगा, फिर से पी एक्स का होगा क्योंकि कंपोजिट है। तो सेम केस यहाँ पे, अब इसका डेरिवेटिव बहुत आसान से हो जाएगा बच्चों। पहली बात तो यहाँ पे आपको यू अपॉन वी दिख रहा होगा सब बच्चों को, अगर हम अच्छे से ऑब्जर्व करो तो बच्चों ये देखो ये ऊपर पार्ट है, इसको यू बोलते हैं, और ये डिवाइड में तो भाई ये मेरा वी हो गया, तो ये तो क्लियर है सर, यू अपॉन वी लगना है यहाँ पे। देखो यू अपॉन वी लगा देते हैं। सो डिफ्रेंशिएट लिख दो, differentiate with respect to x, ये लिखना हाँ बच्चों लाइन पूरा अच्छे से। So d y by d x क्या हो जाएगा हमारा, d y by d x हो जाएगा u upon v, u upon v यानी कि बच्चों v into derivative of u minus u यानी कि one plus sine pi by one eighty x into, अच्छा गलत लिख दिया बच्चों, यहाँ डेरिवेटिव का साइन नहीं आएगा ना, u derivative of v minus v derivative of u minus u derivative of v, v यानी कि बच्चों वन माइनस साइन, बस माइनस प्लस का फर्क है बड़ा गंदा सा, उसकी वजह से सो सेम सेम साइन होता है तो दोनों को डिवाइड कर देता मैं, कहानी खत्म हो जाती। और डिनोमिनेटर में आ जाएगा बच्चों v का square, one minus sine pi by one eighty x का होल स्क्वायर, कहानी खत्म। सो ये हो गया बच्चों। अब जहाँ पे जहाँ पे आपको दिख रहा है कि भाई डेरिवेटिव का झुंझुना लग रखा हुआ है वहाँ डेरिवेटिव कर दो। तो बच्चों दो जगह है ऐसा, एक तो ये जहाँ पे डेरिवेटिव होगा और एक ये जहाँ पे डेरिवेटिव होगा, बाकी को तो हाथ भी नहीं लगाना है अपने, एज इट इज रख देना है। तो चलो देख लेते हैं भाई किसका किसका डेरिवेटिव हो रहा है बच्चों। तो यहाँ पे देखेंगे, पहली बात तो बड़ा सा खतरनाक सा क्वेश्चन हो गया बच्चों, यहाँ पे बड़े काफ़ी लेंदी कैलकुलेशन होंगे, lengthy in the sense answer दो मिनट में आ जाएगा, बस कैलकुलेशन वाला पार्ट है, फालतू लिखने वाला। तो ये तो बच्चों ऐसे ही रहेगा, one minus sine pi by one eighty x, ठीक है। यहाँ डेरिवेटिव स्टार्ट होगा बच्चों। देखिए आप जिस दिन वन का डेरिवेटिव करोगे कांस्टेंट है जीरो हो जाएगा, साइन एक्स की जगह पे pi by one eighty x है, कोई दिक्कत नहीं है, एक कांस्टेंट नंबर मल्टीप्लाइड है, यानी कि ये क्या है, कंपोजिट है, जैसे sine two x, sine three x, वैसे sine pi by one eighty x, डरने की कोई बात नहीं। सो साइन का डेरिवेटिव अपने को पता है बच्चों कॉस होता है, cos pi by one eighty x, बस अगेन डेरिवेटिव हो जाएगा किसका, अंदर जो बैठा है pi by one eighty x. पहले साइन का हुआ इसका ये, अब जो अंदर है, अंदर ये पूरा है तो इस पूरे का डेरिवेटिव कर दिया मैंने। तो भाई नेक्स्ट स्टेप पे देखेंगे क्या आता है आंसर। और यहाँ पे सेम केस है, one plus sine pi by one eighty x into, जिस दिन मैं इसका डेरिवेटिव करूंगा डी बाई डी एक्स होगा बच्चों, जिस दिन डेरिवेटिव करूंगा देखो वन कांस्टेंट का जीरो हो जाएगा, साइन का कॉस होता है तो it is minus cos pi by one eighty x, again derivative of pi by one eighty x. बस ये ध्यान रखना है कि अगेन डेरिवेटिव होगा बच्चों pi by one eighty of x का, ठीक है। और अपॉन में वी का स्क्वायर है, ये ब्रैकेट पूरा क्लोज कर देंगे वहां पे। अपॉन में क्या है बच्चों, one minus sine pi by one eighty x का होल स्क्वायर।
अब अगर मैं इसका डेरिवेटिव करूं बच्चों तो x का आंसर वन होता है डेरिवेटिव, तो ये पाई बाय वन एटी बचेगा, वहां भी same pi by one eighty बचेगा और क्वेश्चन खत्म हो जाएगा। So d y by d x क्या मिल गया, देखो बच्चों हमको ध्यान से देखो, इसमें ये कॉमन क्या है ना, ये और ये दोनों में कॉस, ये माइनस जीरो माइनस, तो ये बस नेगेटिव बचेगा, तो ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा बच्चों, इस माइनस से ये माइनस पॉजिटिव हो जाएगा पहली बात, और दोनों में cos pi by one eighty x है उसको मैं बाहर खींच ले रहा हूँ, तो cos pi by one eighty x ये बाहर आ गया, अंदर क्या बच रहा है, it is one minus sine pi by one eighty x. अच्छे से देखना, ये एक टर्म बचा है बच्चों मेरे पास, ये वाला, ये कॉमन गया, यहाँ पे डेरिवेटिव ऑफ x का वन होता है, पाई बाई वन एटी ऐसे ही बचेगा, pi by one eighty into में ये पहला टर्म हो गया बच्चों मेरा, इस ये ये पूरे पार्ट में इतना ही बचेगा। अब अगर मैं उस तरफ की बात करूं तो एक सेकेंड ना बच्चों, एक सेकेंड, हाँ जी बच्चों, सो कंटिन्यू करते हैं। So it is pi by one eighty बचा, हम यहाँ पे बच गया हमारे पास, मैंने cos pi by one eighty x common निकाल लिया है बच्चों, तो ये पार्ट बचा मेरे पास, यहाँ इसका डेरिवेटिव होने के बाद pi by one eighty, same यहाँ से बच्चों cos pi by eighty one eighty चला गया बाहर, तो माइनस माइनस ये प्लस हो जाएगा, and this turns out to be one plus sine pi by one eighty x, ये हमारे पास बच गया बच्चों, एंड लास्ट में into pi by one eighty x, pi by one eighty x का डेरिवेटिव वन हो जाएगा और ये खत्म हो गया, एंड डिवाइड में क्या बचा है हमारे पास, it is one minus sine pi by one eighty x का होल स्क्वायर। अब अगर कुछ कॉमन हो सकता है तो दैट वी कैन डू, कि अगर भाई कुछ कॉमन हो रहा है, कैंसिल हो रहा है तो बच्चों यहाँ पे वन माइनस है, यहाँ पे वन प्लस है, तो अब कॉमन नहीं निकाल सकते, चाहिए तो आप मल्टीप्लाई करके इसको ओपन कर लो तो कोई एक टर्म कैंसिल हो जाएगा, तो क्वेश्चन और थोड़ा छोटा हो सकता है। तो ट्राई करते हैं इसको, अगर और, और हम कुछ सिंप्लीफिकेशन कर सकते हैं तो देखते हैं। So d y by d x क्या हो जाएगा बच्चों अपना, it is cos pi by one eighty x into, यहाँ पे जैसे ही pi by one eighty multiply आएगा बच्चों, it is pi by one eighty minus pi by one eighty, और और you can do pi by one eighty भी कॉमन निकाल लें, कहें हम मेहनत कर रहे हैं जबरदस्ती में ओपन करके बच्चों, ये ओपन करने से बेटर है कि हम कॉमन निकाल लेते हैं पाई बाय वन एटी दोनों में से। सो ये पाई बाय वन एटी भी बाहर आ गया, जैसे ही पाई बाय वन एटी बच्चों बाहर गया, it is one minus sine pi by one eighty x और यहाँ पे plus one plus sine pi by one eighty x, तो बहुत कुछ कैंसिल हो जाएगा, क्वेश्चन बड़ा छोटा सा हो जाएगा बच्चों। आंसर अपॉन में कौन बैठा है, इट इज, ये तो लास्ट तक वैसे ही चलेगा, जो भी कुछ डिनोमिनेटर में है इसको हाथ हमें नहीं लगाना है बच्चों। अब यहाँ पे आप देख रहे होंगे दोनों कैंसिल हो गया, वन और वन टू हो गया। So ultimately d y by d x हमारे पास बच गया cos of pi by one eighty x into pi by one eighty into two, ये टू वन और वन टू बचा है, अपॉन में it is one minus sine of pi by one eighty x का whole square. So it is two ninety and this is your final answer. अब और कुछ भी सिंप्लीकेशन, सिंप्लीफिकेशन पॉसिबल नहीं है बच्चों, तो ये मेरा अल्टीमेट आंसर है, it is pi by ninety. तो आप इसको अच्छे से लिख लेंगे, it is pi by ninety cos of pi by one eighty x and denominator में it is one minus sine of pi by one eighty x का होल स्क्वायर। कहानी खत्म, आगे नहीं बढ़ सकते, दैट्स इट। ये लास्ट पॉइंट है बच्चों हमारा, और पूरा का पूरा क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। थोड़ा लेंदी है बट एकदम चिंदी है, क्वेश्चंस में दम नहीं है बच्चों, बस कैलकुलेशन बहुत सारा है, बाप रे इसमें तो बहुत ही कैलकुलेशन था। यू अपॉन वी अप्लाई करो, कॉमन वॉमन निकालो, कंपोजिट का डेरिवेटिव किया, फिर कॉमन निकाला, कैंसिल हुआ, एंड लास्ट में एकदम सिंप्लीफाइड आंसर हमारे पास है। चाहिए तो इसको हम थोड़ा सा स्क्वीज करके देख लेते हैं कि हमारा भाई फाइनल जो आउटपुट है वो एग्जैक्टली कुछ इस तरीके से है बच्चों। It is pi by ninety cos of pi by one eighty x and ये, ये हमारा लास्ट आंसर है। थोड़ा सा बड़ा क्वेश्चन था आ, पर दम नहीं है क्वेश्चन में, कोई भी दम नहीं है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहा हूँ बच्चों मैं। हाँ, अगला जो सवाल है बच्चों, इट इज कॉट के अंदर लॉग एंड लॉग के अंदर कॉट, कोई दिक्कत नहीं है, कंपोजिट है, स्टेप बाय स्टेप डेरिवेटिव करते हैं, कुछ तो भी कैंसिल वैंसल होंगे और आंसर आ जाएगा, नहीं भी हुआ तो क्या है, कुछ तो हो ही जाएगा। चलिए स्टार्ट कर रहा हूँ question. Y is equal to बच्चों cot of log x upon two. बस सारे फॉर्मूले डेरिवेटिव के याद रखना तो बड़ा आसान हो जाएगा बच्चों आपके लिए चीजों को टैकल कर पाना। कॉट एक्स अपॉन टू। अब अगर मैं इस क्वेश्चन को स्टार्ट करूं बच्चों, सो पहले तो स्टार्ट करने से पहले ये सोचो कि कॉट का डेरिवेटिव क्या होता है। तो अगर if if it would be cot x, ये कॉट एक्स होता तो कॉट एक्स का डेरिवेटिव होता है बच्चों माइनस कोसेक स्क्वायर एक्स, ये होता है कॉट एक्स का डेरिवेटिव। तो बच्चों कॉट के अंदर कुछ तो भी है तो फिर क्या फर्क पड़ता है, एक्स की जगह कुछ तो भी है उसको ही रख देंगे। तो एज कंपेयर टू वो फॉर्मूले को अगर मैं कंपेयर करूं तो बच्चों Differentiation करने पे dy by differentiate with respect to x, इसमें लिख रखा हुआ है by differentiate with respect to x, so dy by dx क्या हो जाएगा हमारा, इट इज कॉट, कॉट का डेरिवेटिव होता है बच्चों माइनस कोसेक स्क्वायर, एक्स की जगह पे क्या है, it is log x upon two, again derivative of log x upon two, ये हो गया माइनस लॉग का बच्चों वन बाय एक्स जो भी है अपॉन में लॉग का हो जाएगा one upon whatever, again derivative of that whatever अंदर जो है यानी कि cot of x upon two. Next step में बच्चों इट इज माइनस, अब तो इसको कुछ भी नहीं होना है क्योंकि इसके एंगल में log of x upon two बैठा है तो इसको कुछ भी नहीं कर सकते हम, हाथ भी नहीं लगाना। यहाँ पे देखो बच्चों हाफ, हाफ को तो देखो ही मत, वो वन बाय टू है बाहर आ जाएगा, उससे तो कोई लेना देना नहीं है, कांस्टेंट नंबर है वो मल्टीप्लाई में बस बाहर रख दो हाफ। लॉग का होता है वन बाय एक्स, तो ये हो जाएगा वन अपॉन, ये टू था और लॉग का वन बाय एक्स हुआ one upon two x minus, similarly इसको पहले तो टू को ऊपर कर दिया मैंने तो it is two cot x और बच्चों यहाँ भी हाफ बाहर है, कॉट का माइनस कोसेक स्क्वायर होता है, so it is minus cosec square x upon two, और ये हो गई आपकी कहानी खत्म। ये इंटू में है भाई माइनस, ताकि माइनस माइनस प्लस हो जाए। सो बच्चों हमारा फाइनल आंसर हो गया minus cosec square log of x upon two, ये अंदर है कोसेक के तो इसको कुछ नहीं करना, अपॉन में टू एक्स बैठा है, minus minus it is plus, two से टू कैंसल। अब यहाँ पे थोड़ा सा ना ट्रिगो यूज कर सकते हैं छोटा और छोटा करने के लिए। देखो कॉट होता है बच्चों कॉस बाय साइन, कॉट होता है कॉस बाय साइन, तो साइन ऊपर आ जाएगा और कॉस नीचे, कॉस बाय साइन है तो साइन बाय कॉस लिख दिया, नीचे है कॉस बाय साइन ऊपर जाएगा उल्टा, ध्यान रखना, cos by sine sine by cos into cosec square होता है वन बाय साइन स्क्वायर। ये हम सिंप्लीफाई कर सकते हैं अगर चाहें तो, तो साइन से साइन कैंसिल हो जाएगा, थोड़ा सा सिंप्लीफाइड हो जाएगा बच्चों ट्रिगो से, और कुछ नहीं हो सकता, नहीं तो आप चाहिए तो यही आंसर रख दो, कोई किसी को बुरा नहीं लगेगा। तो आपका फाइनल आंसर हो सकता है अगर मैं सिंप्लीफाई करूँ और तो cosec square log of x upon two whole upon में इट इज टू एक्स बच्चों, प्लस यहाँ पे देखो one by cos into sine है या साइन इंटू कॉस है, और one by sine into cos अगर टू आ जाता इसके साथ, मैंने टू से ऊपर नीचे डिवाइड एंड मल्टीप्लाई किया, कैंसिल नहीं किया होता तो अच्छा था। क्या होगा देखना यहाँ पे, two sine into cos sine two theta होता है, नहीं चाहिए यही आंसर है, टू मत करो कुछ मत करो, आंसर आ गया था। थोड़ा उंगली आपको करने की इच्छा है तो कर दो, तो अल्टीमेट आंसर आपका हो सकता है minus cosec square x cosec square log of x upon two, उसके अपॉन में टू एक्स, इसको तो कुछ नहीं होगा, plus it is two upon sine two x which is two cosec two x. मतलब ये थोड़ा और आ, मुझे सिंप्लीफाई करना है तो मैं ऐसे कर सकता हूँ बच्चों। सो, मैंने इसको लिख लिया sine two theta and one by sine cosec होता है, so it is cosec two theta, यानी कि कोसेक टू एक्स कहानी। वो भी आपको लग रहा है सिंप्लीफाइड करना है तो जबरदस्ती कोई जरूरत नहीं है, ये ठीक आंसर था, ये नहीं करते उंगली तो भी ये अच्छा आंसर था, पर ये ज्यादा सिंप्लीफाई हो सकता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ता हूं मैं। अगला सवाल, सारे क्वेश्चंस देखने हैं बच्चों हमको। अब देखो अगला क्वेश्चन जो है y is equal to, देखो इस टाइप के क्वेश्चन ना बच्चों थोड़े से यूनिक होते हैं, इनको करने के और भी तरीके हैं, पर सिंस हम केवल फर्स्ट एक्सरसाइज की बातें कर रहे हैं तो भाई मैं और ज्यादा तरीके नहीं यूज करूंगा, नहीं तो यहाँ हम ट्रिगो का यूज करके भी इस सवाल को निपटा सकते हैं। ट्रिगो सब्स्टिट्यूशन मेथड, मतलब सब्स्टिट्यूशन के थ्रू जो सेकंड एक्सरसाइज में हमको पढ़ना है फ्यूचर में, उसका यूज करके ऐसे सवाल वहां पे अपन करेंगे। एंड दैट टाइम मैं आपको बताऊंगा कि भाई हमने ऐसे क्वेश्चंस को कंपोजिट से भी किया है। सो एग्जाम में जरूरी नहीं है, आप देखो एग्जाम में तो खाली वो बोलेगा डिफरेंशिएट करो, वो थोड़ी जो बोलेगा कौन से तरीके से करो, तरीका आपका मैटर करता है। आप किसी भी तरीके से करो वो राइट है, बस वो सही होना चाहिए। ऐसा नहीं कि कुछ कर दिया वो गलत है, ऐसा नहीं होना चाहिए, बस बाकी चलेगा, वे से कोई फर्क नहीं पड़ेगा जब तक वो बोलता नहीं। अब वो बोल देगा कि नहीं ऐसे ही करो तो, तो मजबूरी है वैसे ही करो, पर कुछ ऐसा कुछ होता नहीं है। आपको नॉर्मल क्वेश्चन आएगा, आप कर लो, सॉल्व कर लो खाली।
तो देखो इसको सॉल्व करने के बच्चों दो तीन तरीके हैं। पहले तो आप कंपोजिट से स्टार्ट करते हैं जो हमने पढ़ रखा है फर्स्ट एक्सरसाइज में। You upon we आपको दिख रहा है, बस वैसे ही कर दो। या मैं, मैं अगर सोचता तो, या अपन ऐसा सोच सकते हैं कि बच्चों इस चीज को मैं थोड़ा और सिंप्लीफाइड कर सकता हूँ। सिंप्लीफाई करने का तरीका है सर ये पावर में माइनस पावर में ऊपर नीचे सेम है तो कट नहीं होगा, ऐसा नहीं कि सर कट गया, कट नहीं होगा। मुझे पता है कि अगर मैं इसको सही से करना चाहूँ तो I can write this as e की पावर टू एक्स, पावर को अगर पॉजिटिव कर लूँ तो क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो और थोड़ा सिंप्लीफाइड होके फिर डेरिवेटिव करो वो चलेगा, या ट्रिगो यूज करो वो भी चलेगा। तो मैं यहाँ पे सिंप्लीफाइड कर रहा हूँ, डायरेक्ट नहीं कर रहा हूँ। डायरेक्ट डेरिवेटिव करोगे और लेंदी हो जाएगा। थोड़ा सा ना सिंप्लीफाई कर लेते हैं क्वेश्चन को, ईजी कर लेते हैं। तो मैंने इसको लिख लिया वन अपॉन ई की पावर टू एक्स अपॉन में बच्चों इट इज ई की power two x plus one upon e की पावर टू एक्स। अब जैसे ही हम यहाँ क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे बच्चों y is equal to हो जाएगा e की पावर टू एक्स का होल स्क्वायर, ये क्रॉस मल्टीप्लाई हो गया, माइनस वन अपॉन ई की power two x, whole upon में हम देखें तो बच्चों यहाँ पे ये हो जाएगा e की पावर टू एक्स का whole square plus one upon e की पावर टू एक्स। और बच्चों ये दोनों कैंसिल हो गया, कैंसिल होते ही हमारे पास क्वेश्चन हमारा जो है रिडिफाइन हो गया, y is equal to e x, e की power four x, two two ज़ा फोर, पावर मल्टीप्लाई होता है, याद रखना e की पावर ए पावर बी बच्चों e पावर ए बी होता है, e की पावर ए इंटू बी, तो भाई मल्टीप्लाई हो गया तो ये <clears throat> e की पावर फोर एक्स हो जाएगा। आप ऐसे कर लेंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, फाइनल आंसर सही आएगा। इट इज ई की power four x minus one upon e की power four x plus one. अब ये थोड़ा सा इजी हो गया है, वैसा ही है, u अपॉन we ही होगा, बस माइनस हट गया तो क्या शायद डेरिवेटिव करने में आपको थोड़ा इजी लगे और कुछ नहीं है। अब अगर मैं इसका Differentiation स्टार्ट करूं बच्चों, differentiate with respect to x, so जिस दिन हम डेरिवेटिव करेंगे it is u upon v. अच्छे से हम देखें तो ये हमारा बच्चों u है और ये हमारा v है। सो u अपॉन we करते ही dy by D x देखो क्या हो जाएगा, it is v derivative of u minus u derivative of v and upon v का स्क्वायर। अपॉन में जो है भाई अब वो एज इट इज चलेगा लास्ट तक। अगर मान लीजिए आपकी बुक में आंसर कुछ और है तो डरना नहीं, तरीका सही है, कोई दिक्कत नहीं है इसमें भी। उन्होंने अगर ऐसे डायरेक्ट डेरिवेटिव किया तो भी चलेगा, कोई मसला नहीं है, ठीक है, क्योंकि मेरे को भी नहीं पता होता अभी बुक में कैसे है, ठीक है। सो ये हो जाएगा। चलो एक एक स्टेप करते हैं बच्चों। ये एज इट इज ई की power four x plus one. यहाँ पे अगर मैं देखूं बच्चों डेरिवेटिव होने जा रहा है बिकॉज बाहर डी बाई डी एक्स है, ई की पावर फोर एक्स का वही होता है बिकॉज ई पावर एक्स का डेरिवेटिव ध्यान रखना, ई पावर एक्स का डेरिवेटिव ई पावर एक्स ही होता है बच्चों, d by d x of e power x same होता है, तो ई पावर फोर एक्स का भी सेम होगा, बस अगेन डेरिवेटिव हो जाएगा बच्चों फोर एक्स का, और ये कांस्टेंट है जीरो, लिखने की जरूरत नहीं है। माइनस और इधर मैंने देखो गड़बड़ कर दी है, आप मिस्टेक नहीं करना, यहाँ डी बाई डी एक्स नहीं आएगा अभी, कभी नहीं आएगा, ठीक है, because u derivative of v plus v derivative of u ये होता है। सो इट इज माइनस ई की power four x minus one अगेन यहाँ पे डेरिवेटिव होगा तो it is e power four x, again derivative of four x, और वन कांस्टेंट है उसका जीरो लिखने की जरूरत नहीं है बच्चों। अपॉन डिनोमिनेटर में वी हैविंग ई की power four x plus one the whole square. Simplify करते हैं बच्चों, चलो क्वेश्चन को। ओ, ओ। चलिए सिंप्लीफाई करेंगे तो क्या हो जाएगा बच्चों, इट इज ई की power four x plus one, यहाँ पे वी फोर एक्स का derivative is four into e power four x minus, similarly बच्चा लोग यहाँ पे भी देख लेंगे, it is derivative four x का four into e power four x, ये इंटू है बच्चों, लिख लेते हैं वापस से आपको कंफ्यूजन ना हो, four into e power four x. सुना अब दोनों में कुछ कॉमन है, ये आपको साफ साफ दिख रहा होगा बच्चा लोग, यहाँ पे और यहाँ पे e four into e power x common है, टेक दैट आउट, अपॉन वाले को वैसे पहले लिख दो ताकि कुछ मिस्टेक ना हो हमसे ना। Take four e power x common, four into e की पावर फोर एक्स, तो यहाँ अंदर बच रहा है बच्चों e power four x plus one minus, यहाँ वी लेफ्ट विद ई की power four x minus minus plus one. जिस दिन आपने इन दोनों को कॉमन उठाया बच्चों, ये और ये दोनों बाहर आ गए, कॉमन आ गए, तो अंदर क्या क्या बचा है, एक फर्स्ट टर्म में ये बच रहा है, सेकंड में ये, सिंस बीच में माइनस है तो ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, and in denominator we having e की power four x plus one the whole square ना, ई की power four x e power four x cancel, one and one two, four two ज़ा eight, so my final answer is eight into e power four x upon e की power four x one the whole square. तो ये बच्चों आपका फाइनल आउटपुट है। देखिए आपका फाइनल आउटपुट माइट भी डायरेक्ट डेरिवेटिव में भी सेम ही आता, कोई दिक्कत नहीं होता, ये आएगा आंसर, कोई दिक्कत नहीं है। आप ऐसे करो या अगर आपकी बुक में या कहीं और अलग तरीके से तो उससे करो, मेरे को कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलिए ये रहा बच्चों पूरा आंसर, लिखते चलें भाई, नोट्स भी बनाते चलें, खाली देखना नहीं मूवी जैसा इसको। सेम अगला क्वेश्चन वैसे ही है बच्चों जैसे प्रीवियस टेन था, उसी बेसिस पे आपको क्वेश्चन नंबर इलेवन भी दिख रहा होगा कि भाई इलेवेंथ क्वेश्चन जो है बच्चों हमारा u अपॉन we है, साफ साफ हमको दिख रहा है। ये वाला टर्म हमारा u हो गया बच्चों, ये वाला टर्म हमारा v हो गया, और अब इसका डेरिवेटिव करना है। तो चलो क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं बच्चों, फटाफट करना। सो, मेरा सवाल है y is equal to e की पावर में रूट एक्स है, कोई दिक्कत नहीं है, वहां पे फोर था यहाँ पे रूट है, बस इतना ही फर्क है। प्रीवियस क्वेश्चन और इस क्वेश्चन में बच्चों अगर आप ध्यान दोगे तो जब मैंने कन्वर्ट कर लिया था, कन्वर्ट करने के बाद it is e power four x minus one upon e power four x plus one, ऐसे ही है ये भी क्वेश्चन, बस माइनस प्लस ऊपर नीचे डिफर हो गया और फोर की जगह फोर एक्स की जगह रूट एक्स है, दैट्स इट। करने का तरीका एकदम सेम है जैसे अभी मैंने प्रीवियस क्वेश्चन किया। तो अगर मैं स्टार्ट करूंगा तो देखो differentiate with respect to x लिख लेंगे, so d y by d x क्या हो जाएगा बच्चों, v derivative of u minus u derivative of v।
upon v square. चल अब डेरिवेटिव सेम तरीके से सेम पैटर्न पे बच्चों, इट इज ई की power root x minus one, इसका डेरिवेटिव ए पावर एक्स का वही होता है, अगेन रूट एक्स का डेरिवेटिव होगा बच्चों that is one by two root x. एक स्टेप उड़ा दिया अब मैंने, थोड़ा अब आपकी आदत बन चुकी है, बार बार same same step same step क्या रिपीट करूं, मेरे को भी बोरिंग लगने लगेगा। So e power x is same जो भी है, रूट है तो रूट है, अगेन रूट का one by two root x, one का जीरो लिखने की जरूरत नहीं है बच्चों। हियर इट इज ई की power root x plus one, same case यहाँ पे बच्चों ई की पावर रूट एक्स इंटू में रूट एक्स का one upon two root x. देखो दोनों स्टेप एक साथ हमने उड़ा दिए, it is e power root x minus one की होल स्क्वायर। अब मैं क्या करूंगा बच्चों, यहाँ पे फट से कॉमन निकालूंगा कुछ तो, और जैसे ही हम कॉमन निकालेंगे देखो दोनों में ये यहाँ भी है बच्चों, यहाँ भी है, सेम एज इट इज, फेंको इसको बाहर। सो इट इज ई की power root x upon two root x बाहर आया, और अंदर बच रहा है बच्चों e power root x minus one, e power root x minus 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 plus minus one upon, so root e power root x cut गया बच्चों, minus one minus one minus two हो जाएगा। सो फाइनली क्या हो जाएगा, ये ये हो गया e power root x upon two root x minus one minus one minus two हो गया, एंड अपॉन इट इज ई की power root x minus one the whole square. बच्चों टू से टू कट गया, and this is your final answer. यही हमारा फाइनल आंसर है। देख लेते हैं क्या है हमारा final answer, minus e power root x whole upon it is root x into e की power root x minus one the whole square, खत्म हो गया। और ये हमारा अल्टीमेट आंसर है बच्चों। तो ये और प्रीवियस क्वेश्चन ऑलमोस्ट सिमिलर है, उसमें थोड़ा सा मैंने पहले सिंप्लीफाई किया, बाकी प्रोसेस सेम है, जैसे इसको डिफरेंस वैसे उसको किया था, एज इट इज हमने इसको कर दिया। ठीक है बच्चों, चलिए बच्चों आगे बढ़ते हैं। सो, जैसा कि हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों, अगला जो हमारा क्वेश्चन है वो क्या बोलता है, लॉग ऑफ टेन की पावर थ्री साइन की पावर फोर। बाप रे, अब बच्चों अगर इस क्वेश्चन को हम देखें ना, थोड़ा सा आप मेरी बातों को ध्यान देंगे, क्योंकि अब जो है मैं कुछ आपको बातें बताऊंगा जो हमारे बहुत ज्यादा काम आएगी। नो डाउट हम फर्स्ट एक्सरसाइज पढ़ रहे हैं कंपोजिट फंक्शन। अगर मैं इसको कंपोजिट के तरीके से करूं इस सवाल को, तो देखो बच्चों क्या होना चाहिए। लॉग का डेरिवेटिव हमको पता है वन अपॉन ये पूरा, फिर जिस दिन आप इस पूरे की डेरिवेटिव करोगे तो अंदर है u into v into w, so you'll apply u into v into w, बड़ा सा ओपन होगा, फिर उसमें कंपोजिट अप्लाई हो रहा है क्योंकि साइन का क्यूब है, टेन का क्यूब है, साइन पावर फोर है, इसकी पावर सेवन है। फिर उसको आप सिंप्लीफाई करोगे, it will take too much time. ऐसे क्वेश्चनों को कंपोजिट से कभी नहीं करना है, स्पेशली जिसके बाहर लॉग बैठा है और अंदर इतना बड़ा सा है। छोटा होता तो मैं कंपोजिट से ही कर देता, मैं लॉग की प्रॉपर्टी नहीं सोचता। लेकिन अब इतने बड़े क्वेश्चंस को बच्चों अगर आप इससे करोगे ना तो फिर आप आत्महत्या कर रहे हो खुद खुद ही को।
ये वेस्ट ऑफ टाइम है। एग्जाम में मैं 200% आपको बोल रहा हूं, वो नहीं बोलेगा कि कंपोजिट से करना है, यहां पे हम लॉग की प्रॉपर्टी यूज करेंगे। तो अगर मैं लॉग की प्रॉपर्टी यूज करता ना, ये क्वेश्चन अभी खट से चार लाइन में उड़ जाएगा, तो हम उसी से करेंगे। मैं अभी नहीं कर रहा इस क्वेश्चन को, मैं आपको लॉग पढ़ाऊंगा, लॉग पढ़ाने के बाद मैं ये सवाल कराऊंगा। और लॉग आई थिंक आपके है थर्ड एक्सरसाइज में पहले दो क्वेश्चंस, तीसरे एक्सरसाइज का जो पहला दो क्वेश्चन है ना वो लॉगरिथम है, तो अपन वहां पे देखेंगे बच्चों इस सवाल को। तो जो जो सवाल मैं अभी यहाँ पे नहीं करा रहा हूं उनको हम बच्चों लॉग में कवर करेंगे सबको। जैसे एग्जाम्पल के लिए क्वेश्चन नंबर आपका ये जो ट्वेल्व है, देन अगला देख लेते हैं, अगला क्या है, अगला अगेन लॉग है। आ, वैसे इसको ट्रिगो से मैं कर सकता हूँ, थोड़ा जल्दी करना चाहूँ तो ये ट्रिगो से हो सकता है अगर आपको ट्रिगो आती है तो, पर लेट इट बी, अभी मैं ये भी नहीं कर रहा हूँ, ये भी हम लॉग से एंड ट्रिगो दोनों से कर सकते हैं। जब हम सेकंड एक्सरसाइज खत्म कर लेंगे एंड थर्ड एक्सरसाइज पे आ जाएंगे तो ये क्वेश्चन बहुत आसान हो जाएगा, अपने आप आसान हो जाएगा। ऐसा हो जाएगा कि आप इसका आंसर एक, एक मिनट के अंदर मार लेंगे, ठीक है, वो भी Boards में। नेक्स्ट अगेन बच्चों पूरा वही है, आ, अगला भी वही है, अगेन ट्रिगो और लॉग दोनों। ये तो प्योर लॉग भाई, देखो इसमें इसको अगर करना होगा ना बच्चों इस वाले को, तो ये तो भाई बिना लॉग के करने का मतलब लिटरली आत्महत्या करना है, इतना बड़ा क्वेश्चन है अंदर, और लॉग से दो लाइन में हो जाएगा हमारे लिए, ठीक है। सेम बाहर लॉग है, जहां जहां बाहर लॉग है बच्चों उन क्वेश्चंस को मैं नहीं कर रहा हूं, आ, मैं लॉग की प्रॉपर्टी बताऊंगा तब कराऊंगा। ये भी सेम बाहर लॉग है तो हम नहीं कर रहे हैं बच्चों। और आपका जो अगला क्वेश्चन है, हाँ ये ये भी लॉग की प्रॉपर्टी का सवाल है, लेकिन इसको कर लेते हैं। लॉग की प्रॉपर्टी आपको आनी चाहिए, आ, मैंने पढ़ाई है बच्चों, मेरा जो फर्स्ट वीडियो है उसमें अगर आप देखेंगे तो लॉग की प्रॉपर्टी पढ़ा रखी है। तो मैं ऐसा करता हूँ ना, सारे सवाल कर देता हूँ लॉग की प्रॉपर्टी से, एक बार रिकॉल करके ना बच्चों कर लेते हैं यहीं पे, ताकि हम इसको ये एक्सरसाइज करने के बाद ना आपका थर्ड एक्सरसाइज जो है, लेकिन ये जो जितने भी क्वेश्चन है बच्चों, यहां से अगर मैं इतने क्वेश्चन आपको करा देता हूँ लॉग की प्रॉपर्टी का यूज करके, तो याद रखना जो हमारा थर्ड एक्सरसाइज है, एक्सरसाइज नंबर थर्ड 1.3, उसका जो क्वेश्चन नंबर वन एंड टू है, टू तो नहीं आप शायद कर पाए, लेकिन वन तो हंड्रेड परसेंट आप कर लेंगे, दो सौ परसेंट आप कर लेंगे, इतना उतना का पूरा का पूरा यहाँ कवर हो जाएगा। लेकिन ये है कि उससे पहले लॉग की प्रॉपर्टी सारी रिकॉल होनी चाहिए, याद होनी चाहिए, स्पेशली तीन। अब वो तीन कौन कौन सी ना, मैं जरा रिकॉल करता हूं उनको। तो पहली प्रॉपर्टी है बच्चों लॉग ए इंटू बी, याद रखना लॉग ए इंटू बी, जो कि होता है बच्चा लोग log a plus log b, पहली बात। सेकेंड आपको याद होना चाहिए बच्चों लॉग ए माइनस बी, जो कि हमने सीख रखा है, log a minus log b। Question बहुत है, एक दो होते तो मैं बोलता भाई चलो थर्ड एक्सरसाइज में कर लेंगे, लेकिन यहाँ बहुत सारे क्वेश्चन है। लॉग ए की पावर m होता है बच्चों m लॉग ए। तो भाई इतनी बात है, ये तीन याद रखें, एक आधा और कहीं यूज होगी तो मैं तुरंत बता दूंगा, पर ये तीन मैक्सिमम है, इन तीन में आपकी जिंदगी पार हो जाएगी लॉग के प्रॉपर्टी के सवालों की, जिसमें भी लॉग आ जाए। देखो जहां भी खतरनाक सा मल्टीप्लाई, बहुत सारी चीजें मल्टीप्लाई में हो, डिवाइड में हो, बड़े बड़े पावर हो, लॉग लगा दो, दो सेकंड में निपट जाएगा, बस लॉग यूज कर लो।
तो ये इस क्वेश्चन में भी हम यही करने जा रहे हैं बच्चों, लॉग यूज करके इस क्वेश्चन को कंप्लीट करने जा रहे हैं। ये प्रॉपर्टीज याद रखना कृपया करके, जितनी मैंने अभी लिखाई हैं वैसे भी याद होनी चाहिए, क्योंकि फर्स्ट लेक्चर में मैंने सब कुछ पढ़ा रखा है बच्चों आपको, और ट्रिगो में हमने पूरा का पूरा ट्रिगो देख रखा हुआ है, ठीक है। सो अगर इस क्वेश्चन को ना पहले मैं सिंप्लीफाइड करूं बच्चों, ये क्वेश्चन क्या है, लॉग ऑफ अंदर टेन का cube x plus, not plus sorry, into है साइन की power four into x square plus seven की पावर सेवन। बड़ा बड़ा सा क्वेश्चन है। देखो लॉग के अंदर तीन चीजें मल्टीप्लाई में, तो भैया मैंने अभी आपको बताया बच्चों मल्टीप्लाई प्लस में कन्वर्ट होता है, याद रखना, अभी दो मिनट पहले देखा है मल्टीप्लाई किसमें कन्वर्ट होता है, प्लस में। तो ये क्या हो जाएगा बच्चों, पहले तो मैं डेरिवेटिव नहीं कर रहा हूं, मैं पहले क्वेश्चन सिंप्लीफाई कर रहा हूं। तो ये हो जाएगा लॉग ऑफ, ऐसे ही थर्ड एक्सरसाइज करना है याद रखना, लॉग ऑफ, देखो ये ए है बच्चों, ये आपका ए प्लस इंटू है, प्लस में जाएगा लॉग ऑफ बी यानी कि साइन की power four plus log of x square plus seven की पावर सेवन। पहला काम हो गया। देखो प्रोडक्ट में था प्लस में हो गया। देखो जिस दिन प्रोडक्ट से प्लस में होता है ऐसे ही क्वेश्चन आसान हो जाता है, अपने आप आसान हो जाएगा। खाली ये देखना है कि प्रोडक्ट था, प्रोडक्ट से क्या कन्वर्ट हो गया है, प्लस। अब मुझे पता है बच्चों एक प्रॉपर्टी और पढ़ी हमने पावर वाली, ये देखो ये लॉग ए की पावर में एम है तो भैया एम आ जाए, आगे आ जाएगा, तो इट इज थ्री लॉग के अंदर बच्चों टेन एक्स। सिमिलरली बच्चा लोग यहाँ पे फोर लॉग के अंदर साइन एक्स प्लस यहाँ पे सेवन आगे आ गया, सेवन लॉग के अंदर एक्स स्क्वायर प्लस सेवन। अब ये क्वेश्चन बहुत आसान हो गया है बच्चों, आप इसका डेरिवेटिव कर दो, बहुत इजीली आंसर मिल जाएगा आपको, बहुत आसान तरीके से। सो, अब अगर मैं यहाँ पे डेरिवेटिव करूं बच्चों, differentiate with respect to x, देखो दिखने में क्वेश्चन आसान हो गया है, पहले बहुत गंदा था। सो, ये हो गया d y by d x is equal to three, log का डेरिवेटिव बच्चों वन अपॉन एक्स होता है, एक्स की जगह टेन है तो वन अपॉन टेन हो गया, इंटू में डेरिवेटिव ऑफ टेन का स्क्वायर टेन जो भी अंदर है, प्लस सिमिलरली बच्चों यहाँ पे इट इज फोर, लॉग का होगा वन बाय साइन एक्स, बस इंटू में डेरिवेटिव किसका, साइन एक्स का, कंपोजिट है। सिमिलरली बच्चों यहाँ पे सेवन, इसका one upon x square plus seven हो गया, अगेन डेरिवेटिव कर दीजिए एक्स स्क्वायर प्लस सेवन का, और बस नेक्स्ट स्टेप पे आपका आंसर होगा। क्वेश्चन में कोई दम नहीं था जैसा कि मैं बता रहा था बच्चों आपको। सो ये हो गया बच्चों थ्री अपॉन टेन एक्स, और टेन का डेरिवेटिव होता है बच्चों सेक का स्क्वायर एक्स। सिमिलरली यहाँ पे फोर अपॉन साइन, साइन का डेरिवेटिव कॉस होता है बच्चों, plus it is seven upon x square plus seven, और एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव टू एक्स होता है, सेवन का जीरो, लिखने की जरूरत नहीं है।
सो बच्चों अल्टीमेटली आपका आंसर क्या हो जाएगा, इट इज थ्री। चाहिए तो इसको थोड़ा सिंप्लीफाई कर सकते हो आप अपन। देखो बच्चों साइन क्या होता है, टेन क्या होता है, साइन अपॉन कॉस, तो साइन अपॉन में कॉस तो वो कॉस ऊपर आ जाएगा, इंटू सेक होता है one by cos square plus यहाँ पे it is four, this is cos by sine, cos by sine बच्चों कॉट एक्स होता है, plus fourteen x upon x square plus seven. अब सिमिलरली इसको सिंप्लीफाई करते हैं तो कॉस से कॉस कट बच्चों, it is three into two कर दिया जुगाड़। आपको समझा होगा शायद इस बार जुगाड़ क्यों किया है बच्चों, क्योंकि ऑलरेडी बहुत बार कर चुका हूं मैं ये वाला जुगाड़। मैं नीचे साइन इंटू कॉस था, मैंने टू से डिवाइड मल्टीप्लाई किया तो ये साइन टू एक्स बन जाएगा बच्चों, it is plus four cot x plus fourteen x upon x square plus seven. Now अब फाइनल आउटपुट हमारा आ गया बच्चों, इट इज सिक्स, नीचे साइन है वो ऊपर आएगा तो कॉस टू एक्स हो जाएगा, कोसेक हो जाएगा, sorry not cos, it is cosec two x, sine two x है नीचे, it is two sine into cos sine two theta, यानी कि sine two x one by sine cosec होता है तो it is cosec two x, three two six plus four cot x और प्लस बच्चों ओ, ओ, यहाँ पे प्लस है, हाँ जी ये प्लस है बच्चों, है already, fourteen x upon x square plus seven. और ये हो गया आपका फाइनल आउटपुट, जो कि बहुत आसान हो गया बच्चों एज कंपेयर टू कंपोजिट को सॉल्व करना। अगर बाहर लॉग है तो हम उसमें बिंदास लॉग की प्रॉपर्टी अप्लाई करके क्वेश्चन को बहुत ज्यादा इजी तरीके से कर सकते हैं, बहुत लेंदी नहीं करके बहुत सिंपल तरीके से हम उसको लॉग की प्रॉपर्टी से निपटा सकते हैं बच्चों, ठीक है। हाँ जी, सो बच्चों आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो भाई कहीं भी बड़ा बड़ा इंटू, बड़ा बड़ा डिवाइड, बड़ा बड़ा पावर दिया, आप लॉग लगा दो, आंसर आ जाएगा। थर्ड एक्सरसाइज में देखेंगे, अच्छे से देखेंगे, ठीक है। यहाँ फिलहाल लॉग दिया था तो लॉग लगाना नहीं था, बस उसकी प्रॉपर्टी यूज करनी थी बच्चों, आपने उसकी प्रॉपर्टी यूज की and you got your answer, ठीक है। ज्यादा स्मॉल हो गया, ठीक है। सो फाइनली ये हमारा आउटपुट है बच्चा लोग, और अब जो है हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन भी ऐसे ही बच्चों, लॉग के अंदर रूट है, रूट का मतलब पावर हाफ होता है, तो भाई लॉग ए की पावर एम, पावर आगे आएगा, फिर log a upon b divide, divide minus में जाएगा, डिवाइड में है तो, और फिर स्प्लिट करके डेरिवेटिव। या एक काम और कर सकते हैं यहाँ पे, जो मेरे को ऐसा रियलाइज हो रहा है कि सर ये ट्रिग्नोमेट्री है, अगर आपको फॉर्मूले याद हो, मैं थोड़ा सा ट्रिगो की तरफ भी ले चलता हूँ भाई, अगर ट्रिगो से हो रहा है सवाल तो क्यों लॉग, लॉग से भी इजी है, उसको और छोटा कर दे और सिंप्लीफाइड कर दे। बट सिंस आपने ट्रिगो पढ़ा नहीं है अभी, आपको केवल कंपोजिट आता है, तो थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाएगा ये, पर ट्राई करना समझने की, क्योंकि सेकंड एक्सरसाइज पूरा का पूरा ट्रिगो है भाई, भर भर के ट्रिग्नोमेट्री है बच्चों, तो वहां तो हमको ट्रिगो ही लगाना है। तो उधर जाने से पहले क्यों ना हम कुछ एक प्रैक्टिकल करते हुए चले यहाँ से, ठीक है। आप खाली समझने की कोशिश करना, नहीं समझ आए तो मेरे को कमेंट कर देना, सर नहीं समझा, मैं चाहिए तो फिर इसको कंपोजिट से कर दूंगा या लॉग की प्रॉपर्टी से कर दूंगा, ठीक है। पर आपको 200% समझेगा ये, मैं मेरे पढ़ाते हुए तो समझेगा, बाद में भले ना आए। और इवन आप बाद में सेकेंड एक्सरसाइज जब खत्म कर लोगे तब तो ये आपको महाचिंदी लगेगा, लगेगा सर ये तो, तो सबसे आसान था। देखो ऊपर वन माइनस कॉस लिखा है बच्चों, हमारे पास ना वन माइनस कॉस थीटा यानी कि one minus cos x and one plus cos x का फॉर्मूला है। अगर आपको मैं थोड़ा ना कॉस टू थीटा की तरफ लेके चलूं बच्चों, कॉस टू एक्स का फॉर्मूला जो कि होता है two cos square x minus one, और एक और होता है बच्चों cos two x is equal to two sine square x minus one, sorry not sine square x minus one, one minus sine square x बच्चों, one minus two sine square x, ये दो फॉर्मूले होते हैं। ये कॉस टू थीटा के फॉर्मूले हैं, ट्रिगो में पढ़ा रखा हुआ है। अगर मैं इनको उंगली करूं ना, इनकी जिंदगी में उंगली करूं तो बच्चों ये यहाँ और ये यहाँ, तो one minus cos two theta होता है टू साइन स्क्वायर, और वन माइनस कॉस हो जाता है बच्चों two sine square x by two, क्योंकि आधा, यहाँ देखो टू है, यहाँ आधा, अगर आधा है तो बच्चों फॉर्मूला भी आधा हो गया। सिमिलरली ये होता है बच्चों two cos square x by two. अब अगर मैं इन दोनों क्वेश्चंस को यहाँ यूज कर लूं तो क्वेश्चन बहुत आसान हो जाएगा। देखो ये मेरा क्वेश्चन क्या है, one minus cos three x, one minus cos three x. देखो यहाँ एक्स था तो एक्स बाय टू आया, आधा हो गया बच्चों, ध्यान देना। यहाँ कुछ नहीं था तो अपॉन में टू आया, यहाँ थ्री है तो अपॉन में सिक्स हो जाएगा, थ्री टू ज़ा सिक्स। और same formula one plus cos के साथ होगा, one plus cos three x is nothing but two cos square x by six. बस इतना सा ध्यान देना है कि अपॉन में क्या हो रहा है। टू थीटा में क्या होता है बच्चों, देखो टू थीटा में अगर मैं इसको कन्वर्ट करूं, ये यहाँ ये यहाँ, तो one plus cos two theta two cos square theta, यानी कि इंटू टू हुआ। अब यहाँ इंटू थ्री है, अच्छा अच्छा गड़बड़ कर दिया बच्चों, थोड़ा सा ना गड़बड़ कर दिया मैंने, गड़बड़ ये कर दिया ना कि ये नहीं होगा क्योंकि टू है तो हाफ होता है बच्चों। देखो अब आप खुद रियलाइज करो कि क्या मिस्टेक हुई थी। देखो मिस्टेक क्या हुई थी, फॉर्मूला क्या है बच्चों, cos two x is equal to two cos square x minus one. जिस दिन ये यहाँ आएगा one plus cos two x is two cos square x, यानी कि सर इसका आधा है, देखो आधा, आधा है, तो सर इसका भी तो आधा आएगा ना, तो थ्री का आधा क्या होता है बच्चों, थ्री एक्स बाई टू। तो इतना ध्यान देना, एक्स बाई सिक्स नहीं होगा। हाँ अपॉन में ये एक्स बाई थ्री होता तो यहाँ पे एक्स बाई सिक्स आ जाता। सो ये क्या हो जाएगा, थ्री एक्स बाई टू दोनों तरफ। अब मेरा क्वेश्चन क्या हो गया, मेरा पूरा का पूरा क्वेश्चन बदल गया। देखो बच्चों मैं क्वेश्चन को रिप्लेस कर लूंगा। तो अपना सवाल है बच्चों y is equal to log of under root of one minus cos three x upon one plus cos three x. Now अब मैं इस क्वेश्चन को रिप्लेस कर रहा हूं बच्चों, पहले डेरिवेटिव नहीं कर रहा हूं। One minus cos three x, देखो one minus cos three x क्या हो जाएगा बच्चों, two sine square three x by two upon one plus क्या हो जाएगा, two cos square three x by two. देखो बच्चों टू से टू कट गया, यहाँ भी स्क्वायर यहाँ भी स्क्वायर, तो बच्चों वो होल स्क्वायर हो जाएगा। और जिस दिन वो होल स्क्वायर हो गया, देखो ये क्या हो जाएगा, log of under root of sine three x by two upon cos three x by two का होल स्क्वायर। तो जिस दिन ये होल स्क्वायर हुआ बच्चों, स्क्वायर और रूट गायब, कैंसिल हो गया। रूट का मतलब पावर हाफ होता है, two two into half, two two cancel, तो ये मर गया पूरा। तो we only left with log of, और साइन बाय कॉस हम बचपन से पढ़ रहे हैं बच्चों, टेन होता है। सिंप्लीफाई हो गया क्वेश्चन, बहुत छोटा हो गया। अब ये मेरा सवाल है, मुझे करना है अब इसका डेरिवेटिव, बस दो लाइन में आंसर आ जाएगा बच्चों हमारा। अगर मैं इसका डेरिवेटिव कर दूं तो differentiate with respect to x, तो ये देखना d y by d x क्या हो जाएगा बच्चों। अब बहुत आसान है ये क्वेश्चन, पहले लॉग का डेरिवेटिव वन बाय एक्स, तो एक्स की जगह कौन है बच्चों, tan three x by two, into में derivative tan three x by two का बच्चों, tan three x by two. अब हमको टेन का पता है डेरिवेटिव भाई बच्चों, टेन का डेरिवेटिव क्या होता है सोचो, टेन का डेरिवेटिव होता है सेक का स्क्वायर, तो बस लिख दो so d y by d x. जगह का मैं बच्चों थोड़ा ना इसको मैं रफ कर देता हूँ आगे के पार्ट को, ये वाला उड़ा देते हैं, ठीक है। सो जगह बन गई हमारे पास, और इसको ना हम थोड़ा सा शिफ्ट कर लेते हैं यहाँ पे, ये फॉर्मूले मैंने लास्ट कोने में शिफ्ट कर दिए, ठीक है। सो अब ये क्या हो गया बच्चों, देखो d y by d x is equal to one by ten. अच्छा वन बाय टेन आपको पता है साइन बाय कॉस होता है, तो ये sine three x upon two into cos होगा, तो कॉस ऊपर आ जाएगा बच्चों, नीचे कॉस लिखने की जरूरत नहीं है।
तो ऊपर ये हो गया cos three x by two and now again derivative बच्चों सेक का स्क्वायर होगा, sec square three x by two. Since three x by two है एक्स की जगह तो उसका अगेन डेरिवेटिव हो जाएगा, क्योंकि देखो टेन का हुआ अंदर वाले का करना जरूरी है, तो थ्री एक्स बाय टू का अगेन डेरिवेटिव। हाँ, सो नेक्स्ट स्टेप में क्या हो गया बच्चों, सेक्स स्क्वायर आपको पता है, आप क्या लिखेंगे इसको, आप सब जानते हैं इस बात को। तो मुझे पता है सेक होता है वन बाय कॉस, तो मैंने बच्चों इसको लिख लिया one upon cos square. Same देखो ऐसे क्वेश्चंस कई दफ़ा हो चुके हैं बच्चों, और यहाँ पे x का वन होगा तो it is three by two, ठीक है। सो ना एक कॉस कट गया बच्चों, एक कॉस कटा तो भाई क्या कर दिया मैंने, एक जुगाड़ टू से डिवाइड एंड मल्टीप्लाई। ये क्यों किया, क्योंकि यहाँ पे सर मेरे को साइन और कॉस मल्टीप्लाई में सेम एंगल के साथ दिख रहे हैं, जो कि साइन टू थीटा बन जाएगा कल को, साइन टू थीटा का फॉर्मूला होता है क्योंकि, और ये बाजू में थ्री बाई टू बैठा हुआ है। सो सिंस थ्री बाई टू बैठा हुआ है तो बच्चों ये बन गया फॉर्मूला मेरा, और ये टू से टू कट गया, सो इट इज़ थ्री अपॉन में ये साइन टू थीटा है बच्चों, साइन टू इंटू थीटा क्या है three x by two, so two से टू अंदर कट जाएगा, so it is finally sine three x जो कि बच्चों कोसेक हो जाएगा। और मेरा आंसर आ गया थ्री कॉसेक थ्री एक्स। अब ये पूरा मैंने ट्रिगो बेस कर दिया बच्चों, ट्रिगो बेस में, और मेरा answer three cosec three x है। आप इसको लॉग से करो, आप इसको कंपोजिट से करो, ये ultimate answer would be same, three into cosec three x. Trigonometry से करने से बच्चों ये होता है कि थोड़ा काम बचता है लेकिन दिमाग ज़्यादा लगता है। मैं इसको कंपोजिट से करता तो पागल होने का काम है, बहुत बड़ा हो जाता भाई। लेंदी तो इससे भी हुआ है पर ठीक है, कैलकुलेशन लिखना कम पड़ रहा है, ब्रेन ज़्यादा चल रहा है। ट्रिगो धकाधक यूज़ की, चीज़ें कट हुई, क्वेश्चन बड़ा सिंपल सा हो गया, इतने बड़े से, से इतना सा हो गया। फिर यहाँ पे मैंने इसका किया, फिर इसका, फिर इसका, और क्वेश्चन हमारे सामने आंसर है। लास्ट में थोड़ी सी ट्रिगो यूज करती सिंप्लीफाई करने के लिए, ठीक है बच्चों। चलिए आगे बढ़ते हैं। सिमिलर क्वेश्चन आप अगर देखेंगे बच्चों, इस क्वेश्चन और इस क्वेश्चन में बहुत फर्क नहीं है, वही सेम दो फॉर्मूले, जो फॉर्मूले मैंने बच्चों इसमें यूज किए हैं वही सेम मैं इसमें यूज करूंगा। देखो अब भाई वापस से पहले फॉर्मूले रिकॉल कर लेते हैं बच्चों एक बार। One minus cos x, two sine square x by two and one plus cos x, अरे वन प्लस कॉस एक्स इज बच्चों two cos square x by two, ये दो फॉर्मूले हैं। यहाँ पे देखो ऊपर one plus cos five x by two है बच्चों, तो भाई थोड़ा सा चेंज आएगा बच्चों, एक्स की जगह पे फाइव एक्स बाय टू है। अगर ये देखो ये कॉस एक्स है, वन प्लस कॉस एक्स जो कि होता है टू कॉस स्क्वायर एक्स का आधा। अब मेरे लिए एक्स कौन है बच्चों, फाइव एक्स बाय टू, उसका आधा यानी कि अपॉन में टू। सो अल्टीमेटली ये क्या हो गया बच्चों, two cos square five x by four.
ध्यान देना अंदर कैसे चेंजेस आ रहे हैं, मुझे कुछ नहीं करना है। यहाँ पे क्या होता है बच्चों, इसका आधा आना चाहिए, जो भी है इसका आधा, ये देखो हाफ, तो सर इसका भी आधा कर दिया, ये जो भी है एंगल उसका हाफ, तो वो फाइव बाय फोर हो गया। सिमिलरली माइनस के लिए क्या हो जाएगा, two sine square five x by four, और पूरा का पूरा क्वेश्चन रिप्लेस होके बच्चों ये हो गया y is equal to log of under root of one plus, not one plus, one plus cos five x बच्चों हो जाएगा मेरा two cos square five x by four upon two sine square five x by four. अब बच्चों सेम टू से टू कट, टू से टू कट हो गया, so it turns out to be log of square और रूट मर गया, कॉस बाय साइन कॉट होता है बच्चों, cot of five x by four. Same question बना दिया बच्चों मैंने पुराने जैसा, बस उसमें टेन आया था, इसमें कॉट आया अंदर। सी here log ten, आगे का डेरिवेटिव एज इट इज, जैसे इसमें किया है ना, अब एज इट इज differentiation आप यहाँ पे करेंगे तो लॉग का होगा वन अपॉन कॉट, फिर कॉट का होगा, कॉट का क्या होता है माइनस कोसेक स्क्वायर, फिर फाइव एक्स बाय फोर खत्म। अब इसके आगे आप करेंगे, थोड़ा सा रह गया है, थोड़े से स्टेप्स मैंने आपके लिए रखे हैं कि आप भी कुछ करें, जब तक आप करेंगे नहीं आप सीखेंगे नहीं। देखो बच्चों ये बात अपनी खोपड़ी में फिट कर लेना, सॉल्व करेंगे तभी सीखेंगे, खाली देखने से और बस कॉपी करने से कुछ नहीं खोपड़ी में जाएगा, ठीक है। सो इसके आगे मैं नहीं कर रहा हूँ, एज इट इज जैसे बच्चों जिससे मैंने इसमें किया है वैसे आपको इसमें करना है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। Now next is under root of one minus sine and one plus sine. बच्चों अगर आपको याद होगा ना, मैंने ट्रिगो में वन माइनस साइन और वन प्लस साइन भी लिखा रखा हुआ है। मैंने वहां पे लिखाया था बच्चों की वन माइनस साइन एक्स होता है हमारा cos x by two minus sine x by two का होल स्क्वायर। सिमिलरली बच्चों वन प्लस साइन एक्स हमारा होता है cos x by two plus sine x by two का होल स्क्वायर। ये थोड़ा सा डेंजर क्वेश्चन हो गया बच्चों, इसको अगर मैं ट्रिगो से करूँ ना थोड़ा सा खतरनाक है, आ, पता नहीं आपकी पकड़ में आएगा नहीं, क्योंकि कुछ चीजें मिस होने लायक है इसमें। तो इसको ट्रिगो से नहीं करके लॉग से करेंगे तो ज्यादा अच्छा है। बिकॉज सपोज अगर इसको मैंने अप्लाई किया तो चलो स्क्वायर और रूट मर गया, फिर बच जाएगा cos x by cos x minus sine x by two, फिर cos x plus sine x by two, फिर वहां पे उसको साइन से उड़ाओ ताकि कॉस से उड़ाओ ताकि टेन बचे, फिर one minus ten upon one plus ten आएगा जो कि होगा tan pi by four minus theta, तो वो और लेंदी हो गया, मेरे को ऐसा लग रहा है। नहीं करते इससे, इससे लेंदी हो जाएगा सवाल और आप बोर होके छोड़ देंगे पढ़ना, तो ऐसे नहीं कर रहा बच्चा मैं। मैं ना अब इसको आपको लॉग से ओपन करके दिखाता हूँ, थोड़ा इजी करके। इसको लॉग से करते हैं या कंपोजिट से करने का मन हो तो आप कंपोजिट से कर दो, कंपोजिट से भी लेंदी आएगा लेकिन आपको आ जाएगा। अगर लॉग से करूं तो बच्चों देखो क्वेश्चन एग्जैक्टली क्या है, ये क्वेश्चन है लॉग ऑफ, अंदर अगर अच्छे से देखें तो ये लिखा है one minus sine x upon one plus sine x की पावर में हाफ, ये हाफ है बच्चों।
तो अगर मैं लॉग अप्लाई कर दूं तो बच्चों देखो मेरा रूल क्या बताया, लॉग ए की पावर एम, एम आगे आ जाएगा बच्चों, it is log of, divide वाली चीज माइनस में जाएगी, यहाँ ओपन कर लेते हैं, one minus sine x minus log of one plus sine x. अब ये क्वेश्चन आसान हो गया एकदम। अब इसको डेरिवेटिव कर दो, ये अच्छा है बच्चों, ये बेटर है एज गोइंग फॉर ट्रिगो, ये बेटर आंसर है। तो ये हो जाएगा हमारा differentiate, just right differentiate with respect to x, so d y by d x हो जाएगा बच्चा लोग हमारे लिए half of log of one minus sine, तो लॉग का डेरिवेटिव वन अपॉन what ever जो है अंदर वो होता है बच्चों one minus log is one by x, तो जो भी है वो अगेन डेरिवेटिव किसका, वन माइनस साइन का, क्योंकि वो बच्चा है, पिताजी का डेरिवेटिव हो चुका, पिताजी लॉग है। सेम केस यहाँ पे बच्चों minus one upon one plus sine and again derivative of अंदर जो है यानी कि वन प्लस साइन एक्स। चलो, so it turns out to be what, half of, इसको तो कुछ नहीं कर सकते, वन माइनस साइन वैसे का वैसा रहेगा, वन का बच्चों डेरिवेटिव जीरो हो जाएगा, साइन का कॉस होता है, so this is minus cos अंदर माइनस यहाँ पे it is one upon one plus sine और साइन का कॉस हो जाएगा वन का जीरो। अब बस सिंप्लीफाई करना है, डेरिवेटिव तो हो गया बच्चों, अब इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करो, छोटा सा आंसर कर दो, इतना बड़ा आंसर अच्छा नहीं दिखता। इट इज हाफ, दोनों में कॉस है बच्चों, मैंने कॉस बाहर खींच लिया, तो ये क्या हो जाएगा यहाँ पे कॉस एक्स अपॉन टू, बाहर कॉस आ गया तो कॉस इससे मल्टीप्लाई वन हो जाएगा टू। यहाँ पे हमारे पास वन माइनस साइन, यहाँ पे one plus sine, cross multiply कर दो, देखो ये माइनस भी है, ध्यान रखना, तो ये माइनस भी है। एक काम करते हैं ना बच्चों, माइनस भी खींच लेते हैं बाहर, या रहने देते हैं जैसी आपकी इच्छा हो, माइनस रहने देते हैं। तो ये माइनस है माइनस वन, तो ये इधर मल्टीप्लाई होगा, ये इधर और नीचे का नीचे, तो ये जब इधर मल्टीप्लाई होगा it is minus one one plus sine x minus, ये यहाँ मल्टीप्लाई होगा बच्चों one minus sine x whole upon में it is a minus b a plus b multiply हो जाएंगे one minus sine one plus sine. चलो नेक्स्ट स्टेप पे और सिंप्लीफाई करते हैं, ब्रैकेट ओपन कर देते हैं, it is cos x upon two. अगर बच्चों डिवाइड में देखो a minus b a plus b आप बचपन से पढ़ रहे हैं, a square minus b square होता है, ऊपर it is minus one minus sine x, यहाँ पे minus one minus minus plus sine x. तो देखो क्वेश्चन सिंप्लीफाई होने जा रहा है बच्चों, वन वन नहीं नहीं साइन से साइन कट गया, साइन से साइन कट गया, minus one minus one minus two हो जाएगा बच्चों, it is cos x upon two, यहाँ पे माइनस टू बचा और वन माइनस साइन स्क्वायर बचपन से पढ़ रहे हैं हम, कॉस स्क्वायर होता है। सो बच्चों टू से टू का सा कॉस से कॉस कट गया, वन बाय कॉस बचा, माइनस वन बाय कॉस जो कि माइनस सेक एक्स हो जाएगा, और ये आपका फाइनल आंसर।
उतने बड़े से क्वेश्चन का एक छोटा सा आंसर माइनस सेक एक्स। देखो ट्रिगो जहां आएगी वहां आप कैलकुलेशन सिंप्लीफाई छोटा कर सकते हैं ट्रिगो का यूज करके, बस आपको ट्रिगो आनी चाहिए बच्चों अच्छे से। सो ये आपका फाइनल आउटपुट है बच्चों, फाइनल आंसर है। y is equal to log से हमने स्टार्ट किया, लॉग की प्रॉपर्टी अप्लाई की और फिर हाफ लॉग का डेरिवेटिव वन बाय अगेन अंदर का सेम अंदर का, दोनों में से जो कॉमन था बाहर निकाला, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिया बच्चों, नीचे one minus sine square cos square हो गया, ऊपर साइन साइन कट गया, it is minus two, cos से एक कॉस कटा, टू से टू कटा, माइनस एक, कहानी खत्म। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहा हूँ बच्चों। हाँ हाँ अगला बहुत ही अच्छा क्वेश्चन, लाजवाब क्वेश्चन। यहाँ लॉग का असली खेल है बच्चों, बहुत जबरदस्त खेल है। Y is equal to देख लेंगे question, y is equal to log of four की पावर टू एक्स। कल को हम कईयों के ट्रिक्स भी सीखेंगे बच्चों, बड़े से बड़े डेरिवेटिव को विद इन अ मिनट जैसे सीईटी में करना है वो कैसे करें, तो वो तो हम बाद में सीखेंगे धीरे धीरे। पावर में it is three by two. So ये काफ़ी बड़ा क्वेश्चन है बच्चों, पर डरना नहीं है क्योंकि बाहर लॉग है तो बस वो लाठी बहुत काम की है, ये लाठी इनकी खोपड़ी पे मारेंगे सब अभी बिखर जाएंगे, देखना। ये जो लाठी है बच्चों ये इनकी खोपड़ी पे जब लगेगा, यहाँ दिख रहे हैं आप दो चीजें इंटू में, ये इंटू ये पूरा, ये सब इंटू में है, तो आपको पता है इंटू किस में कन्वर्ट होता है बच्चों, प्लस में। It is log of a plus log of ये बड़ा सा बी, पावर में it is three by two. Now बच्चों नेक्स्ट स्टेप क्या है, खोपड़ी भी दिख रही है आपको, तो भैया log a power m, m आगे आ जाएगा बच्चों, it is two x log four plus यहाँ पे बच्चों थ्री बाई टू आगे आएगा, इट इज लॉग ऑफ, देखो अच्छा थ्री बाई टू बाहर आए तो log of a upon b, जिसको हम लिख सकते हैं बच्चों लॉग ए, थोड़ा सा ध्यान देना, माइनस लॉग ऑफ बी। इस चीज को अगर आप अच्छे से देखो, it is two x cube power four minus four power half. देखो रूट है बच्चों, रूट का मतलब पावर हाफ होता है। मैंने क्यों लिखा, ताकि मैं उस हाफ को आगे ले सकूं और क्वेश्चन को और इजी कर दूं। तो नेक्स्ट स्टेप में क्या हो जाएगा आप ऑब्जर्व करेंगे यहाँ पे, so it is two x two log four into x लिखते हैं, ये पूरा पूरा कांस्टेंट है, साइड में रख दिया, इंटू एक्स प्लस ये थ्री बाई टू मल्टीप्लाई हो जाएगा बच्चों, three by two log of x square plus five. अभी तक डेरिवेटिव स्टार्ट नहीं हुई है, ये हाफ नीचे आएगा, ये थ्री बाई टू मल्टीप्लाई आएगा, तो it is minus three by four log of two x cube minus four, और ये हमारा क्वेश्चन सिंप्लीफाई हो चुका। अब हम करेंगे डेरिवेटिव। देखो अब तक हमने डेरिवेटिव छुआ भी नहीं है, ये पूरा का पूरा लॉग का सिंप्लीफिकेशन है बच्चों, यहां से लेके यहां तक ना पूरा लॉग को यूज किया है हमने केवल। अब स्टार्ट होगी इसकी डेरिवेटिव। अब अगर हम इसकी डेरिवेटिव स्टार्ट करें तो you can see it is two, two log four पूरा कांस्टेंट है बच्चों, एक्स का डेरिवेटिव वन होता है, तो it is only two log four बचा हमारे पास dy by D x. आप लिख देंगे भाई line differentiate with respect to x, वो आप लिखते चलेंगे। Plus it is three by two, log का डेरिवेटिव हमको पता है बच्चों वन बाय एक्स होता है, बस अगेन डेरिवेटिव अंदर, क्योंकि भैया एक्स की जगह पे कोई तो भी और बैठा है, एक्स स्क्वायर प्लस फाइव का अगेन डेरिवेटिव कर दिया, minus three by four same यहाँ पे लॉग का वन बाय जो भी अंदर है वो, जस्ट अगेन डेरिवेटिव बच्चा लोग जो अंदर है वो। नाउ अल्टीमेटली इट इज, अच्छा टू लॉग फोर को क्या क्या लिख सकते हैं, यू कैन सी ये टू इसकी खोपड़ी पे चला जाएगा तो इट इज लॉग सिक्सटीन, या ऐसे ही रहने दो, क्या करना है क्यों करना है इसको, अब एज एज इट इज लेते चलो। प्लस देखो बच्चों इसका डेरिवेटिव एक्स स्क्वायर का टू, इसका कांस्टेंट का जीरो, एक्स स्क्वायर का टू एक्स, कांस्टेंट का zero, it is two x into में थ्री है, अपॉन में two x square plus five है बच्चों। यहाँ पे it is minus three by four upon में कौन है two x cube minus four, इसका डेरिवेटिव थ्री टू ज़ा सिक्स एक्स और कांस्टेंट का जीरो बच्चों, आ गया आंसर। अब जो कुछ कट रहा है काट दो, नहीं कट रहा है छोड़ दो, टू ज़ा थ्री ज़ा, और बस आप अपने फाइनल आंसर पे हैं। बड़ा इसे क्वेश्चन का बड़ा चिंदी सा आंसर बड़ा चिंदी तरीके से हो गया। It is three x upon, अब से अब कुछ नहीं करना है इसके आगे, बस ये लास्ट आंसर है, minus nine x upon two, two x cube minus four, कहानी खत्म। हाँ बच्चों बहुत बड़ा था ये, अगर आप इसको कंपोजिट से कर सकते लिटरली पागल होते अपन, तो सोचना भी नहीं है कंपोजिट से करने का। ये सबसे ईजियर वे है, लॉग को यूज करो, लॉग की प्रॉपर्टी को। डेरिवेटिव देखो ये तीन लाइन की है, बाकी उससे ज्यादा तो यहाँ पे सिंप्लीफिकेशन है, चार पांच लाइनों में तो हमने सिंप्लीफाई किया चीजों को और बस फिर डिफरेंशिएट इजी वे में कर दिया, एकदम इजी वे में, ठीक है। चला अगला भी सेम है, बहुत सारे क्वेश्चन बच्चों सिमिलर क्वेश्चन है ये सारे। हाँ जी ये भी वही क्वेश्चन है, तो ये देखें दो में इनमें भी लॉग की प्रॉपर्टी ही अप्लाई होगी। चलो थर्ड में भी, चलो देखते हैं एक एक क्वेश्चन फटाफट करते हैं बच्चे, क्योंकि मेरे को लग रहा है इतने ही क्वेश्चन करने में हम एक घंटा पार कर गए। सो y is equal to बच्चों यहाँ पे क्या हो जाएगा, log of it is e x का square five minus four x power three by two upon, देखो क्यूब रूट का मतलब क्या होता है बच्चों, seven minus six x power one by three. जैसे स्क्वायर रूट का क्या होता है वन बाय टू होता है पावर में, क्यूब रूट में पावर में वन बाय थ्री हो जाता है। चलो लॉग अप्लाई करते हैं तो ये हो जाएगा लॉग ऑफ, देखो अपॉन में है दिस अपॉन दिस, तो लॉग ए अपॉन बी बच्चों आपको पता है वो होता है log a minus log b नाउ ये, अरे ये हो गया बच्चों लॉग ए माइनस, ये पूरा ए है ये बी है, तो लॉग ए अपॉन बी हो जाता है लॉग ए माइनस बी। और यहाँ पे आप देख रहे होंगे बच्चों दो चीजें इनटू में है, तो वापस से लॉग ए इंटू बी है, तो मैंने यहाँ पे फिर से सोच लिया फट से log a plus log b. अब ये काफी हद तक सिंप्लीफाई हो गया है, बस फटाफट पावर को आगे खींच लेते हैं और डेरिवेटिव कर देंगे, कहानी खत्म बच्चों। पावर में वन बाय थ्री। अब हम पावर वाली प्रॉपर्टी भी यूज कर लेते हैं और इजी हो जाएगा मेरा क्वेश्चन। तो बच्चों मेरा question y is equal to हो गया, देखो यहाँ पे लॉग ई की पावर समथिंग है, जब खोपड़ी से नीचे आएगा तो it is x square, log e और लॉग ई की वैल्यू वन होती है, याद रखना, क्योंकि सर इसके बेस पे कुछ नहीं है तो बच्चों ई है, और जहाँ पे बेस और जिसका वैल्यू निकालना है दोनों सेम हो गए तो उसका आंसर वन होता है, ये याद रखेंगे। So it is one plus यहाँ पे बच्चों थ्री बाई टू नीचे आ जाएगा log of five minus four x, यहाँ पे वन बाई थ्री नीचे आ जाएगा log of seven minus six x. ना अब इस क्वेश्चन को सिंप्लीफाई कर देते हैं तो y is equal to हो गया बच्चों एक्स स्क्वायर, क्योंकि लॉग ई वन होता है, प्लस अब बस खत्म, अब कोई सिंप्लीफिकेशन पॉसिबल नहीं है, नाउ हमको डेरिवेटिव करना होगा बच्चों। अब नेक्स्ट स्टेप में आ जाएगा डेरिवेटिव, इसको एज इट इज मैंने छाप दिया। ना जैसे ही हम इसका Differentiation करेंगे बच्चा लोग, जस्ट ऑब्जर्व कि dy by d x, just right differentiate with respect to x. So बच्चों dy by d x हमारा हो जाएगा एक्स स्क्वायर का derivative is two x plus three by two log का बच्चों one by five minus four x, again derivative of five minus four x minus one by three log का हो जाएगा बच्चों one upon seven minus six x, again derivative of seven minus six x. So ultimately आपका आंसर हो गया two x plus three by two five minus four x. अब इसका डेरिवेटिव देखो बच्चों, फाइव कांस्टेंट है तो फाइव का जीरो होगा, एक्स का वन होता है तो it is minus four, we left with minus four बचा यहाँ पे। सेम यहाँ पे अगर हम देखें तो माइनस सिक्स बचेगा बच्चों। अब जो कुछ कट रहा है काट दो भी, सो ये टू जा, ये भी टू जा, तो और क्या हो जाएगा, इट इज टू एक्स बच्चों plus minus minus three two जा six upon five minus four x, minus minus बच्चों प्लस हो जाएगा, it is two upon seven minus six x, और ये हमारा आंसर आ गया बच्चों, क्वेश्चन खत्म हो गया, ठीक है।
चल क्वेश्चन खत्म हो गया बच्चा लोग। यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। सारे अब देखो सिमिलर क्वेश्चन है, सब में लॉग की प्रॉपर्टी लग रही है और ऑलमोस्ट क्वेश्चन जो है वो निपट जा रहा है, ठीक है। अगला क्वेश्चन भी देख लेते हैं बच्चों फटाफट। यहाँ पे भी आप देखेंगे तो y is equal to log की प्रॉपर्टी है, log a upon b बच्चों होता है log a minus log of b, b बड़ा बहुत बड़ा सा है बच्चों b, तो कोई दिक्कत नहीं है, हम तो log के सारे सारे क्वेश्चन निपटा देंगे। देखो ये क्या हो जाएगा बच्चों, cos आगे तो we left with log a। अब log a को भी वन नहीं लिख देना, log e केवल वन होता है, log a नहीं, because इसके बेस में कुछ नहीं लिखा है, मतलब नेचुरल बेस e है, तो दोनों अलग अलग है, तो ये वन नहीं होगा, ये एज इट इज रहेगा। माइनस यहाँ पे आप देख रहे होंगे बच्चों log a into b है, तो वो हो जाएगा आपका log a, log a, एक सेकेंड ना बच्चों, ये टू है या थ्री है, थ्री है सॉरी, तो बच्चा लोग यहाँ पे थ्री आएगा, log a plus log b, log of log x, कोई दिक्कत नहीं है, log of log x हमने ऑलरेडी कई दफा जो है डेरिवेटिव किया है, तो डरने वाली इसमें कोई बात ही नहीं है। सो ये हो गया बच्चों हमारा log a ऐसे का ऐसा, इंटू में cos x है, माइनस यहाँ पे थ्री आगे आ जाएगा बच्चों, log की property again log of x square minus three, और माइनस प्लस माइनस होता है, it is log of log x. ना अब नेक्स्ट स्टेप पे केवल डेरिवेटिव कर दो और आंसर ऑटोमेटिकली आपके हाथ में होगा। सो मैं यहाँ पे अगर डेरिवेटिव स्टार्ट करूँ बच्चों, dy by d x is equal to, आप लिख लेना भाई differentiate with respect to x. So cos का बच्चों, cos है यहाँ पे, तो cos का डेरिवेटिव माइनस साइन होता है, so it is minus log a वैसे ही रखा है मैंने, into sine x, minus three log का हो जाएगा बच्चों one upon x square minus three, again derivative जो अंदर है x square minus three, minus यहाँ पे भी बच्चों लॉग का देखो, लॉग के अंदर लॉग है तो लॉग का क्या होता है वन बाय एक्स, लेकिन अंदर लॉग एक्स है, सिंस अंदर लॉग एक्स आएगा अगेन डेरिवेटिव ऑफ अंदर वाला, यानी कि अंदर वाला लॉग एक्स। थोड़ा और आगे बढ़ जाए तो बच्चों आंसर हो गया minus of log a sine x minus, इसका डेरिवेटिव बच्चों टू एक्स होगा, it is three upon x square minus three into two x, और थ्री का जीरो है तो लिखने की जरूरत नहीं है। लॉग एक्स बच्चों अगेन वन बाय एक्स होता है तो it is x into log x, इसका वन बाय एक्स का एक्स, लॉग एक्स का वन बाय एक्स हुआ, एक्स इंटू लॉग एक्स आपका फाइनल आंसर। यही आंसर है बच्चों, खत्म हो गया क्वेश्चन। मल्टीप्लाई कर दो three two six x, question खत्म। और आई थिंक इस टाइप के सारे सवाल खत्म जिनमें लॉग की ये वाली प्रॉपर्टीज यूज हो रही थी, तीनों तीनों के तीनों हमने मतलब सारे के सारे कर दिए बच्चों जिनमें ये प्रॉपर्टी यूज हो रही थी। बड़ा आसान सा था, कुछ भी बहुत डिफिकल्ट जैसा नहीं था बच्चे लोग, बस प्रॉपर्टी यूज करो, प्रॉपर्टी के बाद डेरिवेटिव बहुत ईजियर हो जाता है लॉग के अंदर की चीज़ों का। बस लॉग एक्स अपने को याद होना चाहिए, वन बाय एक्स से खत्म हो गया, ठीक है।
ये थोड़ा सा यूनिक सवाल है बच्चों, मतलब थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन है। क्यों अच्छा है ना, जरा सुनना। यहाँ सौ परसेंट देखो, यहाँ पे लॉग बैठा है, फाइव है बेस में, लॉग के बेस में फाइव है यहाँ पे, और इसमें फोर है। और आप ऑब्जर्व करो ना सर, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन होता है, फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव। तो ये भी प्रॉपर्टी का ही हिस्सा है। अगर आपको याद होगा, मैंने एक प्रॉपर्टी सिखाई है बच्चों, ई की पावर लॉग ऑफ एक्स, वो एक्स होता है। क्यों? क्योंकि यहाँ बेस में भी ई, ये देखो ये दोनों सेम। अगर कल को मान लो लॉग ऑफ एक्स बेस में ए आया तो सर ये गायब हो जाएगा और आंसर एक्स आएगा। अब ये इसी प्रॉपर्टी पे बेस्ड है, नहीं तो फिर बड़ा क्वेश्चन है ये ट्वेंटी फाइव ए पावर एक्स जैसा, फिर कंपोजिट में करोगे तो बहुत बड़ा है, लॉग से करोगे तो बहुत छोटा है। देखो अगर मैं इसको लॉग से ट्वेंटी फाइव को if I can write five का स्क्वायर, और जो भी है वो तो है क्योंकि पावर मल्टीप्लाई होते हैं बच्चों, तो टू मल्टीप्लाई ही होगा पूरे से। सिमिलरली दिस इज फोर का स्क्वायर, और हमने अभी बच्चों प्रॉपर्टी पढ़ी कि लॉग ए पावर एम क्या होता है, एम लॉग ए। तो बच्चों अगर एम आगे है तो मैं इसको खोपड़ी पे भी ले जा सकता हूँ, तो यहाँ से टू गायब हो जाएगा और यहाँ से भी। सो देखो क्वेश्चन क्या हो जाएगा बच्चों, it is five log of five sec का स्क्वायर। सिमिलरली बच्चों यहाँ पे four log of four ten का स्क्वायर। और ये क्वेश्चन ना सिंप्लीफाई हो गया बच्चों। अब अगर आप इस प्रॉपर्टी को देख लो, ये दोनों मतलब ऐसा मान लो कि कट हो जाता है तो एक्स बचता है, तो यहाँ पे भी देखो दोनों सेम है, तो ऐसा सोचो एक कट हो गया, कट नहीं हो रहा है, प्रॉपर्टी यूज हो रही है, ये गायब हो जाएगा, तो y is equal to हो जाएगा सेक का स्क्वायर। और यहाँ पे भी बच्चों ये गायब तो टेन स्क्वायर। और अगर आपको याद हो ना identity, sec square minus tan square one होता है, सेक का स्क्वायर माइनस टेन का स्क्वायर हमेशा वन होता है। तो भाई इसका डेरिवेटिव करना ही क्या है, differentiate with respect to x, dy by d x zero, खत्म क्वेश्चन। महाचिंदी क्वेश्चन था बच्चों, दिखने में बड़ा भयंकर था, आप कंपोजिट से करते पूरा एक पेज भर जाता, एक पेज में आंसर जीरो ही आता, अपने को भी आंसर जीरो है। बस खेल आपके ब्रेन का है कि आपको प्रॉपर्टीज यूज करने आती है या नहीं आती है, ठीक है। चला नेक्स्ट क्वेश्चन, आई थिंक ये थर्ड क्वेश्चन का लास्ट सवाल है। हाँ जी भाई, आ, तो इस वीडियो में बच्चों इसी क्वेश्चन तक करेंगे। ऑलरेडी 1.18 मिनट का हो चुका है, वन आवर एंड एटीन मिनट्स का। तो फिर मैं नेक्स्ट वीडियो में बाकी की चीज़ें जो है वो बना दूंगा। काफ़ी बड़ा एक्सरसाइज, अरे इसमें देखिए सारे एक्सरसाइज बड़े बड़े, एक एक्सरसाइज पे चार चार पाँच पाँच वीडियोस मिलेंगे आपको, ठीक है। और हर एक क्वेश्चन सॉल्व करना है तो भी बन ही जाएंगे उतने वीडियोस बच्चों। अब ये बड़ा सिंपल सा u अपॉन we का स्ट्रेट क्वेश्चन दिख रहा है, कुछ भी दम नहीं जिस क्वेश्चन में बच्चों। ये आपका ऊपर वाला u है और ये यहाँ जो है ये v है, बस u अपॉन वी अप्लाई कर दो। अगर हम u अपॉन वी अप्लाई कर दे बच्चों तो लिख देंगे सीधे differentiate with respect to x, y आप लिख लेना dy by d x is equal to u upon v। U upon v क्या बोलता है बच्चों, v, v derivative of u, मैं चाहता तो इसको भी लॉग से कर सकता था पर इसमें बाहर लॉग है नहीं, अपने मन से लाना पड़ेगा। अपने मन से लाने का मतलब वो थर्ड एक्सरसाइज हो गया, उसको हम थर्ड एक्सरसाइज में देखेंगे, ठीक है। Minus u derivative of v upon v square, upon में बच्चों इट इज वी का होल स्क्वायर। सो अब इसको कंप्लीट करते हैं बच्चों, it is under root of x square minus five. यहाँ पे हम देखें बच्चों इसका डेरिवेटिव तो फोर नीचे आ गया, it is x square plus two की पावर में थ्री बचेगा। देखो यही रूल है, एक्स पावर एन, एन नीचे आएगा, एक कम होगा। अगेन अंदर वाले का डेरिवेटिव, पिताजी पावर था, बच्चा जो है वो अंदर बैठा है, x square plus two. Same यहाँ पे देखेंगे बच्चों, it is minus x square plus two की पावर फोर, रूट का डेरिवेटिव हमने पहले पढ़ रखा है, one upon two root x होता है बच्चों, एंड अगेन डेरिवेटिव अंदर वाले का जो अंदर बैठा है, it is x square minus five, upon में वी स्क्वायर है तो स्क्वायर और रूट मर गया, it is x square minus. चलिए आगे बढ़ते हैं। अब इसको क्या है सिंप्लीफाई कर लें, आसान क्वेश्चन है बच्चों ये वाला, सेम ऐसे न जाने कितने क्वेश्चन कर चुके अपन। यहाँ पे एक्स स्क्वायर का टू एक्स हो जाएगा तो it is eight x, x square plus two की पावर थ्री अपॉन बच्चों इसका टू एक्स होगा, टू टू मर गया, केवल एक्स बचा, x upon under root of x square minus five. ये आपका काम हो गया। यहाँ पे एक्स स्क्वायर माइनस फाइव है, आई थिंक मैं साइन गायब कर चुका हूँ बच्चों, ये माइनस का साइन है बीच में, यहाँ पे uh, इसको रफ कर देते हैं, अच्छे से लिख लेते हैं। यहाँ पे माइनस का साइन है बच्चों, ये माइनस, एक सेकेंड ना बच्चों, हाँ ये पार्ट हो गया हमारा, it is x square plus two की पावर फोर अपॉन टू से टू मरा, टू से टू मर गया बच्चों, इंटू इट इज एक्स बचेगा upon under root of x square minus. ये आपका आंसर है, मतलब नॉट आंसर है, ये नेक्स्ट स्टेप है। अब मैं इसको सिंप्लीफाई कर लूँ या आप सिंप्लीफाई कर लें, आप अच्छे बच्चे हैं सब। अब अगर इसको सिंप्लीफाई करें बच्चों तो देखो इन दोनों में कुछ कॉमन है, कुछ टर्म्स ऐसे हैं जो कॉमन है। ये मेरा पहला पार्ट है और ये मेरा दूसरा पार्ट है। तो अगर बच्चों दोनों में देखो तो ये दोनों चीज़ें कॉमन है, एक्स कॉमन है, एट तो कॉमन नहीं है, यहाँ पे तीन बार है, यहाँ पे चार बार है, तो तीन बार कॉमन आ जाएगा। तो कॉमन आते आते ही it is x common, x square plus two की पावर थ्री कॉमन। तो अंदर यहाँ पे क्या बच रहा है, eight and under root of x square minus five, ये दो चीज़ें बची। यहाँ से थ्री बाहर गया तो बच्चों एक बचेगा, x square plus two and upon under root of x square minus five, whole upon it is x square minus five. अब बच्चों इसको सिंप्लीफाई करिए, So it is x x square plus two the whole cube. यहाँ पे बच्चों क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो it is eight x square minus five, root root मर गया, minus five minus x square plus two बचा है, होल अपॉन में एक रूट बचेगा बच्चों, वो नीचे आ गया, root of x square minus five और साथ में कौन बैठा है, एक्स स्क्वायर माइनस फाइव। अब अगर मैं और सिंप्लीफाई करूँ, मल्टीप्लाई हो जाएगा बच्चों यहाँ पे, इट इज एक्स, बाहर कुछ नहीं कर सकते, उसको एज इट इज रहने दो। यहाँ पे एट एक्स स्क्वायर मल्टीप्लाई होगा minus forty minus x square minus two upon में इट इज, देखो ये एक्स, अगर आपको इसको सिंप्लीफाई करने आता है बच्चों, इसका मतलब होता है एक्स स्क्वायर माइनस फाइव की पावर थ्री बाई टू। अब ये कैसे हुआ अगर आप सोच रहे हैं तो देखो ये पूरा सेम है, ये और ये, तो ये अगर ए है तो एक रूट ए लिखा है, तो ए की पावर हाफ, रूट मतलब ए की, यहाँ पे देखो ए की पावर वन है, रूट का मतलब हाफ है, बेस सेम है, पावर ऐड होता है, हाफ प्लस एक रुपया प्लस आठ आना डेढ़ रुपया होता है, यानी कि थ्री बाई टू, ठीक है, ऐड कर लेना क्रॉस मल्टीप्लाई करके। So it turns out to be बच्चों x, x square plus two का whole cube, it is seven x square minus forty two. बस अब और नहीं करेंगे, सेवन चाहिए कॉमन निकाल लो, नहीं चाहिए बस हो गया, ठीक है बच्चा लोग। ये तो सेवन कॉमन निकाल लेना, नहीं निकालेंगे तो भी इनफ है, कोई ज़बरदस्ती नहीं है कि इसको और सिंप्लीफाई किया जाए। तो यहाँ पे बच्चों हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री खत्म हो गया। बहुत सारे सवाल थे, हमने कई क्वेश्चंस लॉग के देखे, ट्रिगो देखा इसमें, जो कि हमको आगे पढ़ना है ट्रिगो और लॉग, वो अभी हमारा पार्ट है नहीं, आगे देखेंगे हम बच्चों धीरे धीरे कि ट्रिगो और सेकेंड एक्सरसाइज, क्योंकि बच्चों हमको पूरा ट्रिगो पे करना है और थर्ड में हम लॉग देखेंगे, लॉग एंड इम्प्लिसिट, वो थर्ड का पार्ट है, ठीक है। और उसके बेस के क्वेश्चन हमने यहाँ देखे। अब इसको यहीं पे वीडियो को स्टॉप करते हैं। अगर कोई एक आधा क्वेश्चन आपको नहीं समझा हो, कुछ डाउट हो, कहीं दिक्कत हो रही हो तो आप कमेंट करें, मैं 200% उसका सोल्यूशन आपको प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है। सो चलिए, बाय बाय, टेक केयर, खुश रहें, पढ़ते रहें और बहुत आगे बढ़ें बच्चों, मिलते रहेंगे।